नमस्कार, मैं रोहित रंजन। सच को सामने लाना News Nation की सामाजिक जिम्मेदारी है और चमत्कार के लाइव टेस्ट की पिछली कड़ी में हमने पर्ची बनाने वाले पंडित राम कुमार शर्मा को अपने मंच पर आमंत्रित किया था। News Nation के स्टूडियो में उन्होंने कुछ लोगों की पर्ची भी बनाई, उनसे पड़ताल लगातार जारी है और इस खास शो की अगली कड़ी में आज हम उनके दावों और दिव्य ज्ञान को विशेषज्ञों के सामने फिर से परखेंगे। लेकिन उससे पहले आपको दिखाते हैं कि अब तक हुआ क्या क्या है।
उत्तर प्रदेश के bulandshahr के बोढ़ा गांव में जय श्री सिद्ध गोरख धाम के नाम से दरबार लगाने वाले पंडित ram kumar sharma पर्ची में बिना बताए भक्तों की समस्या लिख देते हैं और उसका निदान भी बताते हैं। उनके दावों की पड़ताल के लिए हमने उन्हें अपने मंच पर आमंत्रित किया।
आप अपने घर की परेशानी लेकर आए हैं। आपके घर में दो लोग परेशान रहते हैं और शरीर में भी दर्द रहता है, बेचैनी भी बनती होगी, ठीक है जी, और पेट में परेशानी बनती है, घर में जिंद का साया है और आप अपनी परेशानी बहुत बड़ी है जिससे आप परेशान चल रहे हैं।
बड़ी मैं ही बता रहा हूँ जो बड़ी है।
चमत्कार का लाइव टेस्ट के पिछले एपिसोड में आपने देखा कि उन्होंने अपने दरबार में बैठे बैठे हमारे सहयोगी कैमरामैन की पर्ची लिख दी। इस पर्ची में उन्होंने जो भी बातें लिखी थीं वो सब सच साबित हुई।
हमने अब अपने कैमरा पर्सन को बाबा के पास भेजा है और विपिन वहां पहुंच गए हैं और बाबा पर्ची भी लिख रहे हैं। तो बाबा, मैं उनसे ये पूछना चाह रहा था, मेरी आवाज़ शायद उन तक नहीं पहुंच पा रही है, कि बाबा को अपने बारे में विपिन ने कुछ बताया तो नहीं है। मैं यही उनसे जानना चाह रहा था ताकि दर्शकों दर्शकों तक ये स्पष्ट पहुंच जाए। ठीक है।
पूरा इनको जितना लिखना था पूरा एक उन्होंने पेज
अच्छा विपिन, अब एक काम कीजिए, माइक पे माइक पे माइक पे आप फोन रख दीजिए।
दिखा रहा हूँ।
माइक पे बाबा ने जो लिखा है सशब्द उसे पढ़िएगा।
बाबा ने लिखा है आप अपने मन, हाँ बाबा ने जो मेरे बारे में लिखा है वो आप अपने मन से अपने बच्चों की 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 पूछेंगे।
की पूछेंगे।
दो बच्चे, अच्छा उन्होंने मेरे दो बच्चे के बारे में लिखा हुआ है, एक बेटी और एक बेटा है।
एक बेटी है, एक बेटा है।
हाँ एक बेटी एक बेटा है। अपनी बेटी क्या समान क्या लिखा है?
बेटी समान साली के बारे में पूछेंगे।
हम्म
इसके बाद हमने और हमारे गेस्ट पैनलिस्ट ने बाबा को News Nation के स्टूडियो में आमंत्रित किया ताकि उनके दावों की गहन पड़ताल की जा सके, तर्क, विज्ञान, आध्यात्म और धर्मशास्त्रों की कसौटी पर परखा जा सके।
क्या आप मेरा आमंत्रण स्वीकार करते हैं स्टूडियो आने का?
नहीं, मैं आने के लिए तैयार हूँ, मुझे इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है।
हमारे आमंत्रण पर पंडित ram kumar sharma news nation के स्टूडियो पहुंचे, लेकिन बाबा पहले तो पर्ची बनाने के लिए तैयार नहीं हुए। जब हमने उनका वादा याद दिलाया तो वो पर्ची बनाने को तैयार हो गए, लेकिन उनकी बनाई पर्चियों में एक या दो बातों को छोड़कर सभी गलत साबित हुई।
आपकी माँ के बारे में आया था आपके सवाल जब वहाँ बैठी थी या नहीं आया था?
नहीं।
देखो ये सामने है तुम्हारे, झूठ नहीं बोलो, हाँ बोलना
नहीं, जो आए वो उस पर हाँ बोलना, अगर नहीं है तो
नहीं,
ना तो मना करना,
हाँ।
ठीक है ठीक है।
ठीक है जी।
हम्म
आप अपनी माँ की परेशानी पूछेंगे जो आपके मन में आया था, ठीक है, और एक भाई के बारे में और अपने का कैरियर के बारे में आप पूछेंगी, घर में परेशानी बनती है,
नहीं, सिर्फ कैरियर।
ठीक है।
इसके बाद हमने उनसे गेस्ट पैनलिस्ट और एक्ट्रेस नुपुर शर्मा की पर्ची बनाने का अनुरोध किया, लेकिन इस बार भी पंडित ram kumar sharma की पर्ची फेल हो गई।
एक काम कीजिए, वो पर्ची और बना रहे हैं आपका, वो आपसे सिर्फ पूछ रहे हैं कि आपकी कितनी बहन, आप कितने भाई बहन हो?
मेरा एक बड़ा भाई है।
अच्छा, और कोई बहन?
हम्म
जी नहीं,
कोई बहन नहीं।
दो बहनें आप,
ये नुपुर के बारे में इन्होंने लिखा है दो
बिल्कुल नहीं।
ये तो
बहन एक एक भाई।
एक भाई जी।
मैं सबसे छोटी हूँ अपने खानदान में।
बाबा पेशे से किसान हैं। सबसे खास बात है कि वो बाकी दूसरे बाबाओं की तरह हवा हवाई दावे करते नजर नहीं आए, बल्कि सादगी से सारे सवालों का जवाब देते हैं। हमें लगा शायद बड़े मंच पर आकर वो उतने कॉन्फिडेंट नहीं हैं जितना अपने दरबार में होते हैं, इसलिए हमने उनका हौसला बढ़ाया और चमत्कार के लाइव टेस्ट में उन्हें और मौका देने का फैसला किया ताकि वो अपने दावों की सत्यता को प्रमाणित कर सकें। पंडित ram kumar sharma के साथ इस शो की अगली कड़ी में आज हम उनके पर्ची वाले दिव्य ज्ञान की और भी गहन पड़ताल करेंगे। क्या उनका पर्ची वाले दिव्य ज्ञान का दावा सच है या वो भी News Nation के मंच पर एक्सपोज हो जाएंगे?
अमर, मैं आपको मंच पे बुलाऊंगा।
ओके
हम्म
जी,
यहाँ आइए। आपके बारे में जो भी पर्ची पे लिखी जाएगी, बाबा जो लिखेंगे, आप सही सही बोलिए, गलत करने के इंटेंशन से नहीं बोलिएगा। मैं हाँ
मैं मैं इसको क्लियर कर दूं रोहित जी कि हम डिनाई कर सकते हैं, मान लेते हैं आपकी बात, लेकिन जो प्रिंट चीजें होती हैं वो कभी मना नहीं होती हैं।
हम्म
तो महाराज जी से एक रिक्वेस्ट है, हम्बल रिक्वेस्ट है महाराज जी मेरी आपसे, विनम्र निवेदन है कि मेरी पॉकेट में कुछ नोट रखे हुए हैं।
नहीं, उन्होंने उन्होंने नोट के लिए मना कर दिया।
नहीं इम्प्रिंट है ना, अब वो तो मिटेगा नहीं ना, अगर आदेश आ सकता है तो ये भी आ सकता है।
क्या मैंने पहले ही और अपने दरबार में भी एक चीज कहा था, मैं किसी का कोई नाम या नोट का कोई
हाँ, इसलिए अमर, मैं देखिए, मैं उस पॉइंट पे उस पॉइंट
किसका नाम बता दूं? ठीक है, मैं हटा
नंबर नहीं
पे जाइए
देता हूँ,
बताता हूँ।
जिस पे लॉजिक रहे, क्योंकि उन्होंने वहां मना किया था और आप भी बैठते के साथ पहला पॉइंट इन्होंने यही कहा था।
हटा देता हूँ महाराज जी, मैं हटा देता हूँ, ठीक है बिल्कुल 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 अच्छी बात है, क्योंकि मैं इसलिए कह रहा था जी,
इसलिए मैं उनको उनको ये क्लेम करना कि ऐसा आप अपने बारे में पहले पर्ची बनवाते हैं,
मैं मैं इसलिए कह रहा था क्योंकि वो चीज प्रिंट होती है तो वो मिटेगी नहीं ना।
नहीं वो मना कर रहे हैं ना, आप
ना बताता
ठीक है, कोई
आप उनकी जेब में जो नोट रखा है वो बता देंगे क्या?
ही नहीं हूँ।
हाँ मैं बता दूंगा पक्का, बिल्कुल हो सकता है।
पक्का? अभी दूध का दूध पानी का पानी करेंगे। आपके जेब में नोट तो होगा कोई?
हाँ हैंगे।
ठीक है, तो एक काम कीजिए, आप इनकी पर्ची बनाइए और आप नोट का नंबर आप लिखिए।
ठीक है, डन है, डन है।
ये ठीक है? हाँ, ये लीजिए नोटबुक, आप इनकी पर्ची बनाइए।
ना पहले ये मेरे नोट की बना दे, मैं
आ, किनकी? नहीं आप बनाइए महाराज जी, मैं मैं आपकी आपके आया हूँ, यूज कर नहीं मेरे को मिल गया।
नहीं नहीं, आप इनकी बनाइए ना, मैं एक ही साथ दोनों खोलूंगा, एक ही साथ दोनों खोलूंगा। आपको ये लिखने के लिए ये चाहिए, यहाँ रख यहाँ रख के लिख लीजिए आप अमर।
क्या?
नहीं अभी आप कुछ बोलिए मत, अब बस। क्या, हाँ आपका आपकी पर्ची बन रही है।
अच्छा अभी बन रहा है पर्ची,
ना बोलते रहो कोई ना।
हाँ अरे वो निकाल लूंगा, मैं बैठा हूँ ना अमर, मैं निकालवाऊंगा।
तो नोट तो निकालिए महाराज जी आप। नहीं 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 नहीं, कैमरा पे आप पहले दिखा दीजिए क्या नोट है, क्या क्या नोट है क्या नहीं है ना।
नहीं वो मैं दिखा दूंगा, आप नंबर लिख लीजिए। अच्छा ठीक
ये रे
ठीक है
है, एक काम कीजिए, एक एक काम करिए, एक काम कीजिए, मैं इसमें से आप जो जो नोट आप कहेंगे, जो नोट आप कहेंगे, नहीं आप कहिए, आप आपके हिसाब।
लो, कोई भी ले लो, कोई सा भी ले लो, कोई सा भी ले लो।
हाँ चलिए मैं एक काम करता हूँ, ये ले रहा हूँ, ठीक है।
आप इनको जान
अमर नोट ले लिया है और मैं नंबर नहीं देख रहा हूँ ना किसी को दिखा रहा हूँ।
जी, आप दिखा सकते हैं, चलेगा ना, क्या दिक्कत है, मैं थोड़ी लिखूंगा अभी।
ठीक है,
मैं
नहीं, वो गुटके वाले
आपने नंबर लिख लिया है क्या?
अगर मैं ये कहूँ कि मैं पेन पेपर भी यूज नहीं करूंगा आज, और बताइए
ठीक है
ना
आप दिखाइए नोट करना,
ठीक है, आप साइड टर्न कर
आता नहीं था,
ये ज़्यादा मजा आएगा फिर तो देखने में।
लीजिए।
तो उसकी आवाज़ बता रही थी कि गुटखा खाता है।
रोहित जी चाहे तो नोट करना बोल सकते हैं आप,
ये जैसे हैं
ताकि दर्शकों को पता लग जाए यहाँ पे।
मैं लास्ट का नंबर बताऊं या
अगर मैं ये कहूँ कि नहीं, पूरे नंबर बोलिए आप,
क्या होता है कि साधारण
हाँ पूरा नंबर बोलूं?
आप पूरे नंबर बोलिए स्टार्टिंग से जो भी है।
Two G K seven zero nine eight zero one,
उतना तो खींचते ये लोग ज्योतिष वगैरह लोग उसको बहुत,
रोहित जी रिपीट कर दीजिए, टू जी के
two G K seven
ये लोग
to जी के
zero nine eight zero one.
पढ़ नहीं पाते हैं, ठीक है, तो ये लोग एक सिंपल वे अपना।
और ये नंबर, हाँ जी बिल्कुल
फिर से बोल रहा हूं, मैं फिर से बोल रहा हूं, अब चूंकि कैमरे पे भी आपको बता ही रहा हूं तो फिर मुझे, मैं फिर से नंबर बता रहा हूं, सबको ही देख लीजिए, two G K seven zero nine eight zero one ये नंबर है, ठीक है।
बिल्कुल,
अमर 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 आप अब यहाँ आइए।
नोट के नंबर
अब मैं आपको पेन और नोटबुक टच नहीं करने दूंगा।
मैं नहीं करने दूंगा, मैं नहीं मैं नहीं करने दूंगा, ठीक है, मैं बिल्कुल टच नहीं करूंगा आप
आप यहाँ पे आइए, मेरे साइड में आइए, मेरे साइड में आइए, मेरे साइड। ये नोट यहाँ पे रखा है मेरे पास। बाबा इनकी पर्ची बन गई, हाँ
मैंने दो बातें लिख दी, हाँ, जो लिखनी
लिख दी है। अब एक काम करेंगे, आपका जो नोट का नंबर है वो सबके सामने हो गया। बाबा आपने जो लिखा है क्या मैं एक बार कैमरे पे पहले दिखा दूं या आप पहले पढ़ेंगे?
लो लो मैं बता ही देता हूँ।
एक बार कैमरे पे मैं दिखा देता हूं ताकि ऐसा ना हो ना कि उस पर आपने जो लिखा है मैं कुछ और पढ़ के बोल रहा हूं, कहीं मैं तो गलत को, कोशिश करने, हाँ इसलिए मैं सब कुछ सबके सामने ही रख देता हूं।
ना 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 ना,
ये रहा। अब आप अमर के बारे में जो आपने लिखा है वो अमर को आप बताइए, और अमर
जी। आप बताइए।
मैंने मैंने लिखा है आपके घर में
मेरा निवेदन है कि आप जो है सच बताइएगा, हाँ या ना।
मैं बिल्कुल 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 बिल्कुल।
कोई प्रेत बाधा आपके घर में नहीं है, ठीक है जी, मगर आप देवी माँ को महत्व देते हैं, आपके घर में देवी माँ की पूजा ज़्यादा करते हैं।
हम्म अच्छा, देवी माँ की पूजा ज़्यादा हमारे घर में होती है।
हाँ, महत्व जो है देवी माँ की।
अब ये कैसे स्पष्ट होगा राज रोहित जी कि ये मैं सही बोल रहा हूँ गलत बोल रहा हूँ?
नहीं, आप जो बोलेंगे वही सत्य है।
तो मैं आपको बता दूं, हाँ
नहीं वैसे मैं एक बार बताऊं, अगर वो सनातनी कोई भी है बाबा, मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि मैं इसको सरल, मैं कोई आपको नीचे या फिर इनको, हर घर में देवी की प्रतिमा रहती है, आप लोग एग्री कर रहे हैं ना?
जी जी हाँ,
बिल्कुल, हम यही बात कर रहे थे।
जो सनातनी, और हर नवरात्र आएंगे तो देवी की उपासना हर घर में होती है, बहुत इन जनरल हो गया। मैं इसलिए बोल रहा हूँ, अमर से मैं नहीं पूछूंगा, इसमें कुछ अगर आप इन डेप्थ में कुछ बता
हाँ
नहीं जो आया है इनका मैंने वो लिखा है।
पाएँ वो लिखिए। नहीं तो ये ये और यहाँ ये
महाराज, ये ऊपरी ऊपरी बात,
नहीं ऊपरी नहीं, जो आया है मैंने वो लिख दिया है।
पहली लाइन पे मैं आता हूँ, पहली लाइन जो है वो वापस फिर से आपने क्या कहा, पुत्र
आपके घर में कोई प्रेत बाधा नहीं है।
प्रेत बाधा की बात क्यों आई आपके मन में?
मुझे जो आई मैंने लिख दिया, मैंने पहले ही बोला है जो मेरे मन में आएगी मैं लिख दूंगा।
प्रेत बाधा नहीं है।
क्या प्रेत बाधा से रिलेटेड ऐसा
हाँ नहीं,
भूत प्रेत का तो ऐसा मैं तो कभी विश्वास करता भी नहीं हूँ। मैं तो कितने डिबेट करता हूँ, बल्कि मैं तो चैलेंज करता हूँ कि ना भूत होता है ना कोई प्रेत होता है।
वो हो भी नहीं सकते ना। वो आदमी इतना कॉन्फिडेंटली में खड़ा है
महाराज जी
जी
हाँ,
उसके घर,
आपको साबित करना तो आप साबित कर सकते हैं।
ये तो सच ही बोले।
मैंने कई बार अपने चैनल पे भी कहा, कई बार बैठ के कहा डिबेट्स में जी।
नहीं, अगर नहीं, मैं अब एक काम कर रहा हूं अमर, नहीं आप भैया आप, आपको जो बात कहनी है, नहीं आपको जो बात कहनी, नहीं नहीं अमर आप बैठ जाइए, मैं अभी अब नोट का नंबर भी रिवील नहीं कराऊंगा कि आपने क्या लिखा था, क्योंकि बाबा की पर्ची अगर गलत हो गई है या फिर हो सकता है आप अगर कह रहे हैं गलत है, नहीं अभी रहने दीजिए, फिर मैं अब नोट भी रिवील नहीं करूंगा, मैं बैठ जाइए आप, इसको आप रख लीजिए।
मैं मैं महाराज जी चलिए ऐसा ही, हाँ चलिए ठीक है बिल्कुल। तो कुछ और बताया ना महाराज जी मेरे बारे में, ठीक है मैं मैं बिल्कुल, और वो पर्ची लिखी हुई मिलेगी आपको
नहीं ठीक है, मैं वो नहीं रिवील करूंगा क्योंकि मुझे किसी को किसी को सही या किसी को गलत नहीं करना है। मैं बड़ा स्पष्ट कह रहा हूँ, हो सकता है कि आप सही होते, या मैं आपके लिए तालियां नहीं बजने दूंगा, तब तक नहीं बजने दूंगा जब तक बाबा अपना प्रमाण ना दे दे।
जी। हाँ तो मैं चैलेंज स्वीकार करता हूँ महाराज जी का, बिल्कुल करेंगे,
नहीं नहीं कोई चैलेंज नहीं, कोई चैलेंज नहीं, मैं नोट अभी आपका रिवील नहीं होने दूंगा क्योंकि मैं ऐसा नहीं चाहता कि आप अपने आप को स्वरूप दिखा के फिर इनको मैं नीचे दिखाऊं, ऐसा नहीं होगा अमर, ठीक है।
ठीक है। नहीं नहीं बिल्कुल
आपको जो मैं लाऊंगा, मेरे पास अभी भी धैर्य के साथ मैं इंतज़ार कर रहा हूं कि बाबा शायद किसी की पर्ची पे सही कुछ बताएंगे और मैं उसके बाद आप लोगों से कह पाऊँ देखिए बाबा सही हैं।
ठीक है।
हो सकता है कि पहली बार जो इंसान कह रहा है कि मैं स्टूडियो आया हूँ, गांव से निकल के बाहर आया हूँ, हो सकता है, मतलब इस बात को समझिए कि इंसान के नाते समझिए कि हो सकता है बड़े मंच पे आप जैसे बड़े लोग जो टीवी पे बैठते हैं, अक्सर आप लोग यूज टू हो चुके हैं, वो इंसान हो सकता है थोड़ा नर्वस हो, तो मुझे लगता है थोड़ा काम कंपोज हो के हम इनको मौका दें, इनको थोड़ा और समय दें। बाबा पानी पीना है, चाय वाय कुछ चाहिए?
नहीं कुछ नहीं,
हाँ आप रिलैक्स हो जाइए पहले, मैं बोल रहा हूँ ना, मैं आपके साथ खड़ा हूँ, आपके साथ खड़ा हूँ एकदम धैर्य के साथ। आप आंखें बंद कीजिए, इत्मीनान से बाबा को ध्यान कीजिए, उसके बाद उसके बाद फिर हम बात करते हैं। आप दो सेकंड वो कर लीजिए।
नहीं बात आप कर लो, बात में तो ना, मैं मैं ऐसे ही देखो मेरे बात सुनो,
नहीं नहीं आप रिलैक्स हो जाइए, मैं चाह रहा हूँ ताकि, इसलिए मैंने इसलिए मैंने इस एक्ट को यहीं रोक दिया। मैं नहीं चाहता कि अमर की पर्ची या अब जो है, क्योंकि अमर ने जो मैं आपको बोला ना इन जनरल वो बातें मुझे सही नहीं लग रही थी। हर हिंदू देव, देवी देवता का कहीं ना कहीं उपासना हर घर में होती है, माँ की भी होती है।
नहीं तो ये जरूरी थोड़ी ना है कि आप देवी माँ को मानो, बहुत से भोलेनाथ को मानते हैं, बहुत से गुरु गोरखनाथ को मानते हैं, बहुत से
और नहीं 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 देखिए, नहीं ये ये नहीं नहीं ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं। आपके स्थान पे भी आपके स्थान पे भी आप बाबा के भक्त हैं, लेकिन आपके स्थान पे भी हो सकता है कि वहाँ माँ की कहीं प्रतिमा रखी होगी, तो फिर यही बात कह रहा हूँ ना मैं।
जी हाँ तब प्रतिमा मिलेगी।
और रही बात प्रेत बाधा की, उसका कोई संयोग ही नहीं है। और नेचुरली कोई भी इंसान टीवी पे आके थोड़ी ना बोलेगा कि मेरे घर में कोई प्रेत बाधा है, वो भी पढ़ा लिखा इंसान जो प्रोफेशनल आदमी है, तो वो
नहीं मैंने आपसे एक मैंने आपसे एक बात बोली थी कि जो मेरे मन में आई मैंने वो लिख दिया।
अच्छा, तो मैं इसको मैं नहीं
पर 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 राम
मैं थोड़ा सा मोहित जी
नहीं एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, इतना धैर्य आप लोगों ने रखा है, थोड़ा निवेदन और मान लीजिए,
जी,
जी
थोड़ा निवेदन, रुक जाइए। Ma'am can I ask please, आप आ सकती हैं क्या?
ये रोहित जी आके चुप करा देते हैं,
रोहित जी का काम है ना
रहना चाहिए इस समय।
चुप कराना।
जो तो चलाना उनको।
आप आ, धैर्य के साथ।
नहीं नहीं, इस समय नुपुर जी, इस समय
आ, आप पहली बार स्टूडियो आई हैं news nation के, आप बाय प्रोफेशन क्या
यस जी।
ये नहीं जाना चाहिए ना,
है?
असिस्टेंट प्रोफेसर।
आप समझो मीडिया में ये नहीं जाना चाहिए।
असिस्टेंट, मतलब ये पढ़ाती हैं और ये बच्चों के साथ आई हैं, ठीक है। तो अब मैं आपसे उम्मीद तो कर सकता हूँ, आप एक अध्यापिका हैं, आप सच बोलेंगी, कुछ झूठ नहीं।
जी। ऑब्वियसली। जी नहीं।
इनको गलत करना आपके मन में ऐसी कोई
नहीं नहीं नहीं, ऐसी मेरी कोई धारणा नहीं है।
नहीं है ना बाबा? ठीक है, एक अध्यापिका है, इनसे गुरु तो सबसे बड़ा होता है ना, गुरु तो गलत होगा नहीं, इसलिए मैंने इनको बुलाया बस।
जी हाँ, माता पिता और गुरु सबसे बड़े।
अब इनके बारे में बताइए, ये आखिरी पर्ची के लिए मैं अभी निवेदन करूंगा, इनके बारे में बताइए। और मैं ये पूरी उम्मीद कर रहा हूं कि इस बार आप जो पॉइंट्स लिखेंगे, कम से कम पांच पॉइंट्स ऐसे लिखिए जो सतही ना हो बाबा, मैं निवेदन इसलिए कर रहा हूं, वो बताइए जो सही हो, और उसके बाद फिर हम अब आगे बढ़ते हैं।
हाँ जी बहन बोलिए।
हो गया, लिख दिया।
मैंने लिख दिया।
अब आप जो इनसे पूछना चाहते हैं वो पूछ लीजिए। पर्ची अभी आप अपने हाथ में रखिए, मैं देख रहा हूँ, लेकिन अभी आप कलम मत चलाइएगा।
लो।
हाँ बस ठीक है। ये इनके मन में क्या पूछना है, कुछ ऐसा आपने जानना चाह रहे क्या पूछ, आप पहले प्रश्न पूछ लीजिए ना इनसे, आप पूछिए ना क्या पूछना चाह रहे।
आपके बहन पैरों में दर्द बनता है, पिंडरियों में इनमें कभी नहीं नहीं होता है।
नहीं नहीं।
आपका शरीर आलकस का सा रहता होगा, जो सोच रहे हैं वह पूर्ण नहीं होता है, और आप एक मकान लेना चाहते हैं जिसमें रुकावटें चल रही हैं।
एक बात सही है, हेल्थ रिलेटेड कोई इशू नहीं है, बट या मैं एक फ्लैट ढूंढ रही हूँ।
हम्म ढूंढ रही हैं, ढूंढ रही हैं, उन्होंने कहा रुकावट।
जी।
ढूंढना एक अलग ढूंढना एक अलग पहलू होता है, ढूंढना एक अलग पहलू होता है, और
आ, जी।
नहीं
ढूंढ लिया खरीद नहीं पा रही है ये दूसरा, वो रुकावट।
नहीं, उसमें मतलब जो ये सोच रहे हैं जैसे यहाँ मिल जाए मुझे, उस चीज में रुकावटें चल रही हैं।
नहीं, मतलब ट्राई किया और वो पूरा नहीं हो पाया।
हम्म फिर से दोहराइएगा।
जी। ट्राई किया फ्लैट के लिए, वो एक्चुअली लास्ट सिक्स मंथ से हम लोग ट्राई कर रहे हैं, जो कि पूरा नहीं हो पाया।
ठीक है, वो दिल्ली एन सी आर में रहने वाला हर एक आदमी घर की चाहत रखता है और ढूंढता है, रुकावट। लेकिन बाबा मैं एक एक पॉइंट नहीं समझ पा रहा, आप अभी भी इन जनरल बोल रहे हैं, मतलब हो सकता है कि आपने इनको देखा पाँव में दर्द, शारीरिक तकलीफ।
जी जी। नहीं, मैं ये भी बोल सकता
नहीं, आपने आपने उस दिन बड़े स्पेसिफिक बोला था, मैं बार बार याद दिला रहा हूं कि आपके पाँव के जूते के अंदर वहां पे
नहीं, एक ए, हाँ मैंने बोला था, मैंने ये किसी का गंडा है आप पे, ये क्या पैर रखा है आपने, गंडा है ये क्या किसी का तागा?
माइक पे बोलिएगा।
धागा है ये हमारे गुरु ने मुझे दिया था।
मैं कहने के लिए इसको भी लिख सकता था भाई, ये स्पष्ट दिख रहा है जहाँ की, मगर नहीं, मैंने तो वही लिखा है कि बहन के पैर में दर्द, इन पिंडरियों में हल्का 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 दर्द सा रहता है और शरीर आलस्य में रहता है, और एक मकान लेना चाह रहे हैं जिसमें रुकावटें आ रही हैं।
नहीं, आपने लिखा है जो वो बताइए ना। हाँ,
बस ये फ्लैट वाली बात ठीक है जो मुझे चाहिए। एक्चुअली जो मेरे साथ में मेरे कोलीग आए हैं <laughs> ये तो आप उनसे भी कंफर्म कर सकते हैं, because हमारा इस बात पर डिस्कशन हो चुका है।
नहीं तो फिर अभी फिर फिर एक लाइन अगर बाबा सही हो गए ना तो मैं बाबा को एक मौका और दूंगा।
जी
आप साथ में बैठे, आपके कुलीग है, कुलीग हैं, आ जाइए ज़रा प्लीज़, आप भी आ जाइए।
जी जी।
मैं
नहीं, मैंने अब पर्चे आपके क्या बना दिए, देखो मैंने आपसे बोला था मैं एक से दो पर्चा बना दूंगा।
नहीं, आपने ये काउंट नहीं बताया था कभी।
नहीं, मैंने अब बैठे,
मैंने मैंने आपको फिर ये आपने मैंने ये कहा था मैं पंद्रह बीस लोग बुलवाऊंगा, ये मैंने अभी चलाया भी था, सबने सुना भी था।
हाँ हाँ आपने बोला था
पंद्रह बीस सबका बनाएंगे तो आपने कहा हाँ मैं सबका बनाऊंगा। मैं कहिएगा मैं दोबारा चला चलवा देता हूँ क्लिप।
बना दूंगा। नहीं, मैंने बोला था मैं इसके लिए मना थोड़ी कर रहा हूँ, अपने दाम पे बोला था मैं
इसलिए नहीं, देखिए अब हो क्या रहा है ना बाबा, मैं तो इसलिए आपकी मदद कर रहा हूँ, मैं तो आपकी मदद कर रहा हूँ, नहीं तो फिर ये जो है ना अभी बहुत तीखे प्रश्न पूछना शुरू कर देंगे, फिर मैं इनको नहीं संभाल पाऊंगा। मैं अभी भी मदद कर रहा हूँ क्योंकि जितनी पर्चियां बनी ना बाबा, सब में आप गलत हो गए, और मैं इसलिए चाह रहा हूँ इनकी पर्ची में एक पॉजिटिव मुझे क्या मिला कि इन्होंने आखिरी लाइन पे आपके हाँ में हाँ मिलाया।
जी।
तो अब मैं चाह रहा हूँ कि अगर आप आप यहाँ से सही हो रहे हैं तो एक पर्ची और निकाल दीजिए ताकि यहाँ हंड्रेड परसेंट सही हो जाइए, और अगर हो गए तो वेल एंड गुड, नहीं होंगे तो फिर मैं लोगों से बात करवाऊंगा ही, क्योंकि कब तक मैं आपसे पर्ची भी बनवाऊंगा।
नहीं, आप बात करवाएं, बात करवा लो, कोई बात नहीं, आप बात करवाएं अब।
नहीं, बस एक इनकी पर्ची बना दीजिए। नहीं नहीं, बात तो करवाएंगे ही, नहीं नहीं बात तो कर, एक आखिरी इनकी पर्ची बना दीजिए ताकि सही का सही हो जाए।
नहीं, मैं बात करूंगा ना अब। कौन है ये इनके?
कोई नहीं है, कुलीग है, साथ में काम करते हैं।
भैया हंसने का कोई वो तात्पर्य थोड़ी ना है इसमें। मान लो मैं कोई एक पढ़ा लिखा नहीं हूँ तो ये हंसने वाली कोई बात नहीं है।
कोई नहीं, आप छोड़िए ना। अरे जन ऑडियंस है, ऑडियंस के रिएक्शन पे इतना रिएक्ट ऑडियंस के रिएक्शन पे इतना रिएक्ट नहीं करते आप, उस पर फोकस रखिए।
नहीं, जनता है, मैं जनता से ही ये बात बोल रहा हूँ। जी सर बोलिए। आप कोई काम दूसरा करना चाहते हैं, जो काम कर रहे हैं आप इससे अलग कोई दूसरा कार्य करना चाहते हैं?
टीचिंग से हट के तो एक्चुअली मैं एग्ज़ाम तो दे रहा हूँ आई ए एस का और स्टेट पी सी एस का, लगातार इंटर में बाहर हो रहा हूँ मैं, तो वो तो
और आप किसी को जिनको ज़्यादा मानते हैं वे आपकी पर्सनल लाइफ में है, जो कि वो बिजनेस करना चाहते हैं, जिन्हें आप कराना चाहते हो,
नहीं, बिजनेस तो नहीं।
जो आप आप नहीं, आपकी जो पर्सनल लाइफ में है।
हाँ, जो मेरे जो मेरे पर्सनल लाइफ में नहीं, वो एक्चुअली वो भी एजुकेशन फील्ड से, वो साइंटिस्ट है, लेकिन बिजनेस में नहीं कोई है।
हाँ, जो मेरे सामने आया मैंने लिख दिया है कि वो उनको पर्सनल लाइफ में।
ठीक है, इसमें भी आपका एक एक पॉइंट लगभग करीब रहा और उसके बाद गलत हुआ।
करीब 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 करीब।
Thank you so much, आप लोग बैठ जाइए।
बाबा देखिए, मैं इसलिए कह रहा हूँ ना कि आप जो भी अभी तक बना रहे हैं ना, इनमें दो ऐसे रहे जिनकी एक एक लाइन अच्छी रही, और मैं अभी भी आपके साथ कह रहा हूँ बाबा, इसको हंड्रेड परसेंट सही कर दिए, नहीं तो नाइन्टी परसेंट पे पहुँचा दीजिए।
जी हाँ
वो मेरे लिए बहुत ज़रूरी, क्योंकि मैं बहुत विश्वास के साथ आपके साथ जुड़ा और मुझे लगा कि मुझे शायद मेरी तलाश में जो है ना एक ऐसा कोई बाबा मिल गया जिसके पास ज्ञान है और वाकई जो है कुछ अच्छे कार्य वो कर रहे हैं। इसलिए बाबा इसको सहयोग करना होगा आपको, और एक ऐसी पर्ची कम से कम बनाइए जिसमें नब्बे परसेंट कम से कम सही लिखें। मैं इस रो से आ, बीच में जो लड़का बैठा है, हाँ आ जाओ, मैं कुछ नहीं पूछूंगा, इससे भी कोई बात नहीं करूंगा, ठीक है। ये कहाँ से हैं, नहीं है, नहीं जानता।
टीचर ने क्या एक ही प्रश्न,
अब इसके बारे में जो है आप कुछ अगर लिखना चाहें लिख दीजिए।
जिम एक्सरसाइज बॉडी बिल्डिंग होता है
मैं इसके बाद एक पर्ची और बनवाऊंगा, उसके बाद मैं कोई पर्ची नहीं रिक्वेस्ट करूंगा।
होता है कंफर्म।
मैं इसलिए ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ बार बार क्योंकि अब आप सही होने लगे हैं। मैं इसके इंतज़ार में हूँ कि मैं चाह रहा हूँ आप हंड्रेड परसेंट सही हो, और मैं चाहता हूँ कि आप आपके अंदर जो ये संयम है ना और ये जो ज्ञान है वो ज्ञान सबके साथ साझा हो। इसलिए मैं बार बार पर्ची बनाने की रिक्वेस्ट कर रहा हूँ और लोगों को इसलिए बैठा के मैं इंतज़ार करा रहा हूँ कि बाबा अब पर्ची जो बना रहे हैं देखिए सही होने लगी है। आचार्य जी देखिए पर्ची अब धीरे धीरे सही होने लगी है।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो मतलब सौ और पर्ची बनानी पड़ेगी फिर,
मैं तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा मिश्रा जी की भी एक बननी चाहिए।
नहीं नहीं सौ नहीं, इतना इंतज़ार नहीं करूँगा,
एक सौ एक भी
आप नहीं बनवाऊंगा
नहीं
सही हुए
पक्का।
नहीं, बस ये एक ये और इसके बाद एक मैं मैं अपने रैंडमली किसी को बुलाऊंगा, उनकी ये पर्ची बनाएंगे, उसके बाद आप लोग बात करेंगे।
हंड्रेड परसेंट। अच्छा।
जी भैया जी।
मैं इनसे क्या इन जनरल पूछूं कि कि क्या इनके मन में है, ताकि वो शायद कोरिलेट कर जाए।
हाँ पूछ लो, कोई नहीं। हाँ पूछ लो। मैं
माइक ऊपर कर लो आप।
आ, मैं हफीज़ुर रहमान।
क्या नाम हुआ तुम्हारा? अच्छा, तो हफीज़ ज़रा मन में क्या है जो बाबा से जानना चाह रहे, क्योंकि इतने देर में कुछ ना कुछ तो तुम्हारे मन में ऐसा आ गया होगा कि मैं भी समझना चाहूँगा।
हाँ, तो मैं सबसे पहले तो आ, ये जानना चाह रहा था कि मैं इनसे ही, अगर मुझे मौका मिले तो मैं इनसे ये पूछना चाह रहा था कि मतलब आ, मैं कहाँ से बिलोंग करता हूँ, मैं मेरा होम टाउन क्या है, पहली चीज़।
हाँ, फिर से एक बार जोर से आपको सुनाई दे रहा है ना बाबा?
म- मेरा होम टाउन क्या है, मैं ये पूछना आपसे चाह रहा था।
जी जी जी
फिर लाइक मेरे फैमिली मेम्बर्स इन टोटल कितने हैं, एंड then अगर मैंने ये सोचा था कि मैं आपसे ये पूछूंगा कि मैं किस भगवान को पूजता हूँ, लेकिन असल में मैंने यहाँ पे सबके सामने अपना नाम बता दिया है, तो I guess आपको मालूम चल गया होगा कि मैं आ, इस्लाम को फॉलो करता हूँ।
हाँ हाँ
ओके, तो बाकी जो पहले दो क्वेश्चन थे आप प्लीज़ वो अगर उनके जो।
ठीक है, तो मुझे लगता है कि इस क्वेश्चन से रिलेट करता हुआ कुछ पहलू आपके पर्ची में आया हो।
नहीं, मेरे में जो आया है आप अपने काम की पूछेंगे, लाइफ में क्या करना चाहते हैं। एक माताजी का सवाल है, प्रश्न चल रहा है और आप किसी के और की वजह से थोड़े परेशान चल रहे हैं।
ऐसा तो इनके प्रश्न में कोई भी नहीं था।
नहीं है उनके मन में, पूछ सकते हैं आप।
क्या ऐसा था क्या माता जी के बारे में पूछना चाह रहे थे क्या?
मैं असल में माता जी के बारे में डायरेक्ट नहीं पूछना चाह रहा था, मैं ये ये भी एक मेरे मन में सवाल था कि मैं ये पूछना चाह रहा था कि हाँ माता जी मतलब को रिलेट कर हम मान सकते हैं कि ये सही है, बट जो ये थर्ड वाला पॉइंट था कि मैं किसी और के वजह से परेशान चल रहा हूँ,
ठीक है, तो माता जी वाली लाइन हो गई।
परेशान, थोड़े से परेशान किसी की सोच से।
नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं था। वो थर्ड वाला पॉइंट आपका कहीं ना कहीं गलत है, मतलब कहीं ना कहीं क्या वो प्रॉपर ही गलत है।
गलत है।
हाँ कि मैं
और आप कोई काम करना मतलब पर्सनल।
हाँ हाँ फर्स्ट वाला ये था कि मतलब आ, मैं आगे चल के क्या बनूंगा।
लाइफ में करूँगा।
हाँ।
नहीं, मैं इस क्वेश्चन से मैं कन्विंस नहीं होता हूँ, क्योंकि जो ये लड़का है ना, जिस उम्र में है, इस उम्र में हर एक लड़का यही सोचेगा कि मैं आगे जाके क्या करूँगा।
जी जी जी,
हाफिज़ तुम बैठ जाओ।
अब तक आपने देखा कि राम कुमार शर्मा भक्तों की पर्ची निकालकर उनकी समस्या के निवारण का दावा करते हैं, लेकिन पंडित राम कुमार शर्मा अकेले नहीं हैं जो पर्ची निकालते हैं। News Nation के मंच पर इससे पहले भी कई पर्ची वाले बाबाओं के दावे नाकाम साबित हो चुके हैं। भोपाल में दरबार लगाकर भक्तों की पर्ची लिखने वाले जवाहर बाबा भी News Nation के मंच पर एक्सपोज हो चुके हैं। मंच पर मौजूद पैनलिस्ट के सवाल पूछने पर तार्किक जवाब देने के बजाय जवाहर बाबा लाइव शो में भड़क गए थे।
ये कौन से पैसा देते हैं?
चर्चा कोई और चल रही है, जवाब कोई और दे रहे हो, तुमको बोलने का अधिकार ही नहीं है।
धर्माचार की धज्जियां, धर्माचार होकर के सनातन की बुराई करने आए गए।
एक मिनट, एक
इस समय विधर्मी उठ रहे हैं।
मैं नहीं बुराई कर रहा हूं, बिल्कुल नहीं कर रहा हूं। जो अधर्म फैला रहे हैं, ढोंग फैला रहे हैं, उनका
एक मिनट संजीव जी, आचार्य जी
आपको बहुत बोलने का
पर्दाफाश हो रहा है।
बैठिए
अधिकार है।
न्यूज नेशन बिल्कुल ठीक
बैठिए बैठिए बैठिए।
अरे।
कर रहा है,
जितनी बातें अब तक आचार्य द्विवेदी के सामने आई, ये आपको पाखंडी लग रहे हैं, हाँ या ना?
निश्चित रूप से पाखंडी।
आचार्य संजीव जी, हाँ या ना? बस
बिल्कुल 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 लग रहे हैं।
बिल्कुल पाखंडी है।
मानवी तनेजा, ठीक है, हम दर्शकों के विवेक पर छोड़ते हैं। चार पांच झूठ इस एक घंटे की चर्चा में जो आचार्य द्विवेदी ने बोले हैं, उसके बाद दर्शक खुद तय करें कि आचार्य द्विवेदी वास्तव में संत हैं या सनातन के नाम पर पाखंड को आगे बढ़ा रहे हैं।
ब्रह्मेश्वर धाम के लवलेश तिवारी महाराज News Nation के सवालों से इतने घबरा गए कि अपने दावों को सिद्ध करने के बजाय मंच छोड़ना ही बेहतर समझा।
छड़ी लेकर वो मतलब आपको आदेश मिल गया कि छड़ी लेकर जाओ और जिनके जिनके ऊपर प्रेत बाधा है प्रेत को छड़ी से हटा दो, ऐसा आदेश मिला।
जी। नेक्स्ट टाइम यदि अगर मेरे पास समय रहा तो मैं ज़रूर आप लोगों से बात करूंगा। अभी मैं सबको आप लोगों को प्रणाम करूंगा।
नहीं नहीं, अभी अभी आप एक काम कीजिए, दस मिनट आप दे दीजिए।
सभी को मेरा कोटि कोटि प्रणाम है, आपको भी मेरा कोटि कोटि प्रणाम है।
दस मिनट का आग्रह तो मैं कर ही सकता हूं आपसे, इसकी परमिशन तो मुझे आपसे मिल जाएगी।
जय श्री राम।
बहुत ज्यादा हड़बड़ी में है।
मथुरा के गोवर्धन में दरबार लगाने वाले अवधेश शास्त्री उर्फ अवध सरकार पर्ची निकालने और भक्तों के मन की बात जान लेने का दावा करते हैं, लेकिन News Nation ने जब उन्हें चमत्कार का लाइव टेस्ट देने के लिए आमंत्रित किया तो उनका फर्जीवाड़ा भी बेनकाब हो गया। उनकी पर्ची फिक्सिंग सामने आ गई।
आप कह रहे हैं मैं किसी एक मुसलमान का पर्चा
अरे जब तक सच अरे ऐसे सच नहीं होता, सच दिल से आता है।
ड्राइवर है, वो आपका ड्राइवर है।
मेरा ड्राइवर मेरा ड्राइवर नहीं।
कौन आपकी गाड़ी चला के लाया? आपकी गाड़ी कौन चला के लाया?
अरे आपके साथी का तो ड्राइवर है।
देखिए मेरी कोई गलती नहीं पकड़ी गई, मैं
पकड़ी नहीं गई। अरे आपका डाका पकड़ा गया है और आप कह रहे हो गलती नहीं पकड़ी गई। आपने आप, आपने धर्म के साथ विश्वासघात किया, आपने यहाँ के लोगों के साथ विश्वासघात किया, आपने भारत की जनता के साथ विश्वासघात किया और आप कह रहे हो चोरी नहीं पकड़ी गई।
अरे
Shame on you.
और एक बार जरा महाराज जी से रिक्वेस्ट कीजिए।
बिल्कुल।
अवध सरकार की तरह ही मध्य प्रदेश के टीकमगढ़ में स्थित लहरैन सरकार धाम के महंत नरेंद्र दास के भी पर्ची फिक्सिंग का operation pakhand सच की पड़ताल के तहत खुलासा हो चुका है।
माफी मांगिए, गुमराह करने के लिए माफी मांगिए कि आप इस तरह से भ्रमित कर रहे हैं और अब नहीं करेंगे।
देखिए, मैंने कहा कि हनुमान जी की कसम खाई, वो तो मैं उनसे माफ़ी मांगता हूँ, लेकिन कोई मैं किसी को जानता नहीं हूँ, ये सत्य कह रहा हूँ। इस यहाँ पर जो भी बैठे हैं, मैं किसी से संबंध नहीं है, ना किसी को मैं जानता हूँ इस दिल्ली में।
महाराज, अगर आप नहीं भी जानते हैं ना जिसको मैं कहा जानते हैं उसके लिए आपकी पर्ची बहुत लंबी चौड़ी बहुत डिस्क्राइब करके निकाली आपने, और जिसको नहीं जानते, जिसको मैं चुन के लाया, उसमें से एक नाम तो आपने ऐसा बताया जो आपने पिछले एपिसोड में उसको यहाँ देखा, आपको लगा शायद वही ऑडियंस होगी।
जी,
और तीसरा जो नाम आपने लिखाया ना उसके प्रश्न का उत्तर था और बिना उत्तर के उन शब्दों का आपने इस्तेमाल किया जो आपको लगा कि ये अनुकूल हो जाएगा और शायद सारे मेरे यहाँ से कन्विंस हो जाएंगे। तो ये गलत आप प्रचार कर रहे हैं, मुझे दिक्कत इससे है।
सतना जिले में दरबार लगाने वाले आचार्य आदर्श कृष्ण शास्त्री भी सीधे हनुमान जी से कनेक्शन का दावा करते हैं और इसी आधार पर भक्तों की पर्ची भी निकालते हैं। लेकिन News Nation ने जब आदर्श कृष्ण शास्त्री को अपने दावों को सिद्ध करने का मौका दिया तो उनके हर दावे की पोल खुल गई।
और आप अभी किसी भी आप आप किसी भी तरह की कोई जानकारी दे नहीं पाए, ठीक? तो इसका मतलब ये कि आप पाखंड कर रहे हैं, आप लोगों को मूर्ख बना रहे हैं, आपका पर्दाफाश हो गया और आपको ये स्वीकार लेना चाहिए और आपको करोड़ों लोगों से माफी मांगनी चाहिए।
बिल्कुल नहीं, ये बिल्कुल गलत, खंडित बात।
parchi wale baba प्रेमा साई महाराज के खेल का भी News Nation पर्दाफाश कर चुका है।
इनके विवाह के बारे में
लेकिन लेकिन कुलदेवी वाला गलत हो गया ना महाराज जी, महाराज जी, कुलदेवी वाला गलत हो गया ना
कुलदेवी का नाम गलत है
में हुआ है वैसे कैसे?
और अब अब जो विवाह परेशानी कर रहे हैं रविंदर ने भी पर्चा निकाला, रविंदर ने भी पर्चा
गलत नहीं हुआ क्या? बता रहा हूं इसके बारे में मैं जवाब दे रहा हूं।
कुलदेवी का नाम गलत है
ना, मैं इसी ये क्लियर कर रहा हूँ, मैं क्लियर कर रहा हूँ, कुलदेवी के बारे में क्लियर कर रहा हूँ मैं।
कुल देवी के बारे में मैं क्लियर कर रहा हूँ। क्या होता है कि हमारे कुल देवी कुछ और होते हैं, लेकिन बीच में कुछ पूर्वज क्या होते हैं, किसी के बताए अनुसार जो किसी और देवी देवता
नहीं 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 नहीं,
ना, ये ये
को पूजने लग जाते हैं
हमारे हमारे
ये
और फिर बाद में
राजस्थान से कुल
ये ये ये
अपने पीढ़ियों को वही बता के
देवी सेम है।
ये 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 तर्क फिर मैं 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 मैं, मैं इसको हजम नहीं कर पा रहा हूँ।
चले जाते हैं। तो ये दिक्कत है। लेकिन इस, इनकी जो असली कुल आप आप
और रही बात आर्थिक परेशानी ना महाराज, आज की तारीख में हर कोई आर्थिक परेशानी में है।
वहीं पर्ची से चमत्कार का दावा करने वाले अजय नाथ बाबा के भी सारे राज का पर्दाफाश news nation के मंच पर हो चुका है।
अच्छा, फिर होगा, जरूर मौका लगेगी।
नहीं देखिए, अब मैं मौका तो जरूर ढूंढूंगा, लेकिन यही है ना कि इन क्रियाओं को आप जिसको चमत्कार नकार रहे हैं, शुरुआत में आपने इसने एक चमत्कार का नाम दिया था और आपने भी वही किया ना, पर्ची लिख कर रखते हैं, सिंदूर हाथ पे फेरा, पर्ची पे नाम आ गया, पर्ची पे लिखा हुआ आ गया, तो वो भी तो ट्रिक मान लीजिए कि वो भी ट्रिक था।
जी जी हाँ, ये कहते न, ये हम शुरू में भी क्या बोले, ये चमत्कार कोई मतलब खेला है, इसमें कोई जादू नहीं है।
एक एक कर पर्ची वाले सभी बाबा news nation के मंच पर एक्सपोज हो चुके हैं। इसी कड़ी में आज पंडित ram kumar sharma के दावों को परखा जा रहा है। क्या वो भी अपने दावों को साबित करने में नाकाम साबित होंगे? क्या वो भी करते हैं पर्ची फिक्सिंग, या फिर उनके पास है बाबा गोरखनाथ की दिव्य शक्तियां? अगर हाँ, तो क्या बाबा अपने दावों की प्रामाणिकता साबित कर पाएंगे? जारी है उनके दावों की अग्नि परीक्षा।
आ, एक बार आप आ जाइए। हाँ,
पर्ची बनानी है इनकी भी।
अब बाबा का कॉन्फिडेंस जो है ना मुझे
बूस्ट हो रहा है।
हाँ, कुछ आ रहा है,
दिख रहा है।
बिल्कुल
हाँ, डेवलप हो रहा है।
और अब इस पर्ची के बाद अब मैं आप लोगों से पहले अब बात करवाऊंगा, ठीक है? आप लोगों से पहले बात करवाऊंगा, आप लोग अपने अपने प्रश्न या फिर आप लोगों को जो महसूस हुआ वो आप लोग अपना बताएं। उसके बाद कपिल साहब की जो एक निवेदन है कि उनकी पर्ची, वो मैं ज़रूर पर्ची निकलवाऊंगा, लेकिन आपके प्रश्न अच्छा,
मेरी नहीं, मिश्रा जी की।
मिश्रा जी की, हाँ,
मिश्रा जी की भी रिक्वेस्ट लगा दिया, मतलब आप लोग अर्जी लगा रहे हैं पर्ची की।
क्योंकि मुझे मालूम है जैसे ये ठीक हो रहे हैं ना प्रोग्रेसिवली,
एक दूसरे की अर्जी लगी।
अच्छा एक सेकंड, पर्ची बन गई, पर्ची बन गई, पर्ची बन गई, पर्ची बन गई, प्लीज इसको ये पकड़ लीजिए, ये पकड़ लीजिए।
मिश्रा जी के हंड्रेड परसेंट ठीक होंगे ये।
जी भैया जी।
आपको आज उनके बगल में स्थान थोड़ा गलत दिया उधर से ज्ञान आ रहा।
जी बताएं।
राज्य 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 राज्य
मैं आपके घर में कितने कमरे हैं भैया जी?
हाँ,
नहीं बाबा, मैं चाह रहा हूं आप बोलिए,
मेरी नज़र में चार कमरे आए हैं इनके घर में।
कहाँ जहां ये रहते हैं या इनके।
अभी जहाँ रह रहा हूँ या जो मेरा नेटिव है वहाँ की बात कर रहे हैं, मतलब जो पुश्तैनी घर है?
जो पुराना घर है आपका जो भी है,
नहीं, उसमें तो बहुत सारे कमरे हैं, उसमें तो नहीं, उसमें तो तीस पैंतीस कमरे हैं।
चार घर आ रहे हैं जहाँ तुम्हारे जोत जलती है।
नहीं, जोत जलता है
परमानेंट परमानेंट जल तुम जला रहे हो वहाँ पर?
नहीं, यहाँ नहीं, पुश्तैनी घर में तो मैं नहीं रहता, मैं जहाँ रहता हूँ वहाँ जोत जलाता हूँ।
हाँ, जहाँ जोत जला रहे हैं आप,
हाँ, जहाँ रह रहा हूँ वहाँ जोत जलाता हूँ। यहाँ चार कमरे हैं।
ठीक है जी, जहाँ आप जोत जला रहे हैं वहाँ चार कमरे हैं।
क्या चौबीस घंटे जोत जलती है
नहीं, चौबीस घंटे नहीं, सुबह के वक्त।
सुबह के टाइम?
नहीं, इनकी वाइफ भी तो जला सकती थी, मैंने इनका नाम लिया, ये जला रहे हैं फिलहाल।
हाँ, पूजा।
अच्छा ठीक है।
हाँ
और
ठीक है जी। दो भाई हैं भैया जी आप, दो भाई हैं, और आप दो जो कार्य सोचे थे वे पूर्ण हुए हैं आपके अभी जल्दी।
जी।
दो काम हुए थे आपके पूर्ण,
नहीं, जो सबसे बड़ा काम है वो तो पूर्ण नहीं हुआ है।
मैं दो कार्य पूर्ण हुए हैं बस जल्दी जो सोच रखे थे।
हम्म, हम्म।
और आप पर कोई किसी ने बेमतलब गलत इल्जाम लगाया था?
ये तो ये बहुत इन जनरल क्वेश्चन हो गया, क्योंकि ये तो लाइफ में बहुत सारे इंसिडेंट ऐसे होते हैं कि ऑफिस वर्क प्लेस पे भी होता है, पर्सनल लाइफ में भी होता है कि आप काम करते हैं तो किसी न किसी का आरोप आप पे उल्टा
नहीं, देखो मैंने जो आया मैंने बना दिया।
अच्छा, ये करते क्या है, ये कुछ इनके बारे में पता चल
सीधा लगता है।
नहीं, मैंने एक बात आपसे पहले ही बोल दी थी ना, मैं कोई नोट का नंबर, ना कोई नाम, और ना ऐसा कोई
पाएगा? करते क्या मतलब क्या काम करते हैं, बिजनेस, जैसे जैसे आपने कहा ना कि बिजनेस करना या कुछ दूसरी नौकरी, जैसे अभी पर्ची, तो ये क्या करते हैं, दुकान चलाते हैं क्या?
जो देखो मैं, मैंने मैंने आपसे पहले ही कह दिया था कि जो मेरे मन में आता है मैं लिख देता हूँ।
हम्म
मेरे सामने ना कोई नोट का नंबर आएगा, ना ही किसी का नाम आएगा। जैसे मान लो आचार्य जी बैठे हैं, इनका नाम क्या है मुझे नहीं मालूम क्या है। मैं भी मतलब कह लूँ मेरी वाईफाई कनेक्ट हो गई है या फलाना हो गया, मुझे कुछ नहीं पता। मेरे तो जो मन में आई मैंने वो लिख दी भैया की।
मतलब इनकी दो बातें सही हैं कि अभी फ़िलहाल जहाँ मैं रह रहा हूँ वहाँ चार कमरे हैं और जोत जलाता हूँ।
हम्म हम्म अब मैं अब अब मैंने तो मैंने तो ये देखा कि अब एक से दो बातें सही होने लगी।
जी।
कपिल जी अभी तक कन्विंस हो गया? Thank you, आप बैठ जाइए।
नहीं, आ, मुझे इसमें दो चीज़ें कहनी है।
हम्म
जी।
इन्होंने जब इन्होंने पूछा कि कौन से वाले घर की आप बात कर रहे हैं, पुश्तैनी की पहले वाला कि कौन सा, तो इन्होंने कहा मेरे पुश्तैनी वाले घर में तो तीस पैंतीस कमरे हैं।
जो पुराना सा है बाहर सन, नहीं मैंने फिर बाद में उसमें ये कहा था ना जोत जलाते हैं जहां पर आप,
हाँ, और ये जहाँ पे अभी रह रहे हैं वहाँ पे चार हैं। तो आप
नहीं रहने वाला नहीं, मैंने कहा था जहां भैया आप जोत जलाते हैं, जहां भैया जोत जलाते हैं।
जोत तो आपका अलग चीज था कि जहाँ आप रहते हैं वहाँ जोत चलाते हैं, बट एनीवेज ये बहुत, हाँ।
नहीं कपिल जी, मुझे लगता है कि वो अगर उन्होंने सही कहा है तो उसको हम ज़बरदस्ती गलत नहीं कर सकते। यति जी आ, अभी तक
हाँ।
नहीं, बहुत ज़्यादा तो नहीं, लेकिन हाँ कुछ बातें तो सही हो रही हैं।
हो रही है तो अभी मतलब जो आप कह रही थी, देखिए चैलेंज एक्सेप्ट किया आप।
हाँ देखिए, बातें जो सही हुई हैं बहुत इन जनरल है। कोई बाहर रह रहा है तो उसके लिए मकान एक समस्या है।
हाँ
और जैसे अभी भैया की जोत हम सब जलाते हैं, मतलब सभी जनरली जोत अपने,
हम्म नहीं, इन्होंने एक बात उस पर ऐड की थी, मैंने कहा ये जलाते हैं, पत्नी नहीं जलाती, ये जला, ये बात इन्होंने स्पेसिफिकली कही थी।
हाँ ये मा, ये मान सकते हैं, लेकिन घर वाली बात पे वो घुमा गए कि उन्होंने जब पूछा कि कौन सा घर, तो उन्होंने कहा पुराना वाला घर। और पुराने वाले घर में जब उन्होंने बताया तीस पैंतीस कमरे हैं, तो उन्होंने कहा कि नहीं जिसमें आप जोत जलाते हो।
हम्म
तो बट ऑब्वियस है, आदमी जहाँ रहता है, जहाँ वर्क काम करता है, काम करके जहाँ जाता है वहीं जोत जलाएगा।
नुपुर,
रोज अपने पुश्तैनी घर में तो कोई जोत जलाने नहीं जाएगा।
जहाँ भैया जोत जलाते हैं।
रोहित इनकी बातें बहुत जनरल हैं, you know.
जी,
Ram ji सबसे पहले तो
नहीं नहीं आप अभी अभी पॉइंट ऑफ व्यू रखिए, मैं राम जी से बाद में आपको क्वेश्चन।
हाँ, ये सोचते हैं कि हम सब इनके खिलाफ हैं या हम इनको गलत साबित करने में लगे हैं, ऐसी
रोहित जी जैसा
एक एक और ट्राई करा ले, एक और ट्राई करा ले,
नहीं है।
जितना
एक और ट्राई करा ले, एक और ट्राई।
अगर आप दो और ट्राई करवाइए, क्योंकि ऐसा पर्चा तो यहाँ पे कोई भी बना सकता है।
नहीं ठीक है,
ऐसी पर्ची तो मैं बना दूंगा।
नहीं नहीं, बात पर्चे की नहीं है, बात ये है कि उस दिन जितना पर्टिकुलर था विपिन जी का, वैसा पर्टिकुलर पर्चा आपने
जी का
बार बार ये रिक्वेस्ट है कि आप वैसा स्पेसिफिक पर्चा बनाइए जैसे आपने वहां पे कैमरा।
देखो मैंने आपसे फिर एक बात बोली है। नमस्कार जी, मैं जो है एक गांव से रहने वाला हूँ, मैं पहली बार स्टूडियो में बैठा हूँ अपनी ज़िंदगी में, ठीक है, और ना ही मैंने किसी ने कभी कोई इंटरव्यू दिया ना कुछ।
देखिए
मैंने उस दिन भी जी
आपको एक बात बताइए राम जी, राम जी एक बात बताइए, अभी तक आपको ऐसा अनकंफर्टेबल फील हुआ कि आप असहज महसूस कर रहे हो, मुझे दिक्कत हो रही है? क्योंकि मैं तो आपके सहयोग में शुरू से लेके अब तक रहा हूँ। मैंने इन लोगों को अभी तक जो है मंच पे बोलने का मौका नहीं, नहीं मैंने क्रॉस क्वेश्चन करने दिया, हाँ, हाँ। और मैं यही चाह रहा हूँ। मैंने क्या कहा कि मैंने विश्वास आप पे करना शुरू किया और मैं चाहता हूँ विश्वास मेरा कायम रहे, बार बार पर्ची
और हम हम सब लोग भी जो बैठे हुए हैं वो ये चाहते हैं कि आप सत्य साबित हो और हम लोगों को जो वो खत्म हो जाए।
आप भी आ जाइए जरा प्लीज, आप भी आ जाइए जरा प्लीज।
और मैं तो चाहूंगा आप
एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड,
मैं पैसे का भूखा नहीं हूँ ना पैसा मैं दरबार के लिए चलाता हूँ।
नहीं नहीं,
दरबार कभी पैसे के लिए नहीं, मैं एक किसान हूँ और खेती करता हूँ और किराए पे ट्रैक्टर चलाता हूँ।
उन्होंने बताया था,
आप जो पैसे की बात कह रहे हैं, मैं पैसा कभी किसी दरबार से पैसा के लिए नहीं चलाता हूँ।
बताया था
गुस्सा क्यों आ रहा है इतना?
नहीं गुस्सा नहीं, आप बात गलत बोल रहे हो।
अब आपके
आप गलत बोल रहे हो कि पैसे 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 वाली बात पैसे बात गलत है
आपके हिसाब से नहीं बोलूंगा।
कपिल जी। नहीं ठीक है, अभी पर्सनल उस दिन भी उन्होंने कहा था, उस दिन उन्होंने कहा था कि ये खेत से आए हैं और वो खेती करते हैं।
अभी मैं कुछ नहीं बोल रहा।
उस दिन ठीक है, हो गया हो गया हो गया हो गया हो गया राम जी, हो गया हो गया हो गया, छोड़ दिया, इसमें नाराज नहीं हो,
मैं खेती करता हूं, मैं अगर घर चलाता तो मैं आपके यहाँ नहीं
अभी हम कुछ नहीं बोल रहे।
अरे जो नहीं आपको जान रहा वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू रख रहा है। देखिए प्रश्न तो लोग पूछेंगे, आप अपनी बात सहजता के साथ समझा दीजिए।
मैं भी तो बता रहा हूँ, देखो जी, मैं मेरी बात सुनो, मैं गर्म नहीं हूँ, मेरे यहाँ की आवाज और भाषा ही ऐसी है।
कोई बात नहीं, ये दो लोग हैं, दो लोग
<laughs> भाषा जो है मेरे गाँव की लैंग्वेज वो ऐसी
अभी
आपने कहा था मैं निःशुल्क सेवा करता हूँ, आपने ये कहा था,
अब
मैं कोई पैसे नहीं।
नहीं नुपुर, नुपुर एक सेकंड प्लीज, अभी आ, अभी एक बार पहले दोनों की पर्ची, मैं सबसे पहले चाहता हूं इनकी पर्ची बना दें भाई नाम क्या है आपका?
जी।
मेरा नाम सर गौरव है।
गौरव, गौरव का माइक पकड़ लीजिए आप।
इसके बारे में क्या बोलेंगे? इसके बारे में क्या बोलेंगे?
भैया जी क्या पूछेंगे, क्या पूछोगे?
ये पूछना सर, जॉब कब लगेगी? अभी जॉब नहीं लगी है, उसी की वजह से थोड़ा प्रॉब्लम चल रही है।
और और
और बस यही पूछना जॉब के लिए।
और कोई सवाल नहीं आए थे आपके मन में? आप अपने कार्य के बारे में पूछेंगे, ठीक है जी, और आप अपने घर की और माताजी की पूछेंगे। माताजी आपकी थोड़ी परेशान चल रही हैं।
माताजी मेरी?
हाँ, मतलब जो मेरे सामने आया भैया परेशान है।
मेरी मम्मी को एक्सपायर हुए कई साल हो चुके हैं।
एक्सपायर हो गई, ठीक है जी, आज मैंने परेशानी पूछेंगे और आप अपने रिश्तेदार भाई के बारे में पूछेंगे।
माताजी के बारे में जो लाइन कही थी
रिश्ते नाते में कोई भाई है जिनकी आप परेशानी पूछेंगे।
भाई को परेशानी, वो सत्तर हजार रुपये कमाता है, उसको क्या परेशानी आ रही है?
या मेरे सामने जो आया मैंने वो लिखा है।
अरे वो परेशान होगा कहाँ से, वो खुद ही मेरे को पैसे देता है।
मैं कब कह रहा हूँ
तो यही तो परेशानी है कि आपको पैसे देने पड़ते हैं।
परेशानी होता तो मेरे को क्यों पैसे देगा वो खाने पीने के लिए? बढ़िया।
अच्छा, ये टोन भी आपसे मिलता जुलता लग रहा है।
ये माता जी का बोला वो भी गलत।
अच्छा, माता जी वाली लाइन जो थी वो क्या आपने बोली है फिर से?
माता जी को परेश, माता जी के बारे में पूछेंगे।
अब ये
माता जी तो एक्सपायर हो गई है।
हाँ, एक्सपायर हो गई इनकी माता जी। मैंने कोई बीमारी या वैसे नहीं बोला, मैंने कहा
तो फिर क्या
जब एक्सपायर हो गई तो
अब जो आदमी एक्सपायर हो गया वो क्या पूछेंगे उनके बारे में?
ऐसे भी पूछ
ये क्या कह रहा है गौरव?
क्या कह रहे हो?
मैं कह रहा हूँ कभी भी ऐसे पूछ लेता, कभी ऊपर मम्मी जी कैसी है, ठीक रह रही है। गलत बोल रहे हैं सर जी, हाँ, सारी बात मेरे को तो कम से कम हंड्रेड परसेंट गलत है।
गलत बोल रहे हैं। सारी बातें,
चलो,
मतलब रॉन्ग नंबर है ये,
रॉन्ग है।
अच्छा ठीक है, एक उनकी भी देख लीजिए।
नहीं, अब नहीं बना,
नहीं बनाएंगे इन ये बेचारे बड़े फरियाद के साथ खड़े थे।
कोई नहीं।
अरे एक बार ठीक है। हाँ
भैया जी अभी कह रहे हैं कि मैं माता जी से पूछ लूँ, मान लो भैया की भी ये निकल लगेगा, ऐसे नहीं है कि मैं और किसी की पूछ लूँ।
आपने सही कही, उन्होंने हाथ में हाँ मिलाई तो
ही नहीं है, वो अपनी माँ के विषय में क्या पूछेंगे?
नहीं है तो मैंने कहा था मेरे मन में आई है, वो गलत है या सही है, मैंने ये चीज
गलत है तो
महाराज जी क्लेम क्यों कर रहे हैं?
जी को गलत कहना था।
नहीं तो
मतलब
नहीं, आप अपने धाम में बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे साथ साथ, यहाँ तो आप फेल पे फेल हो रहे हो यार। कुछ तो आपने किसी का कुछ नहीं ठीक बताया।
हाँ, मैंने किसी
और आप ऊपर से आप में इतनी अकड़ भी है, इतनी ईगो भी आप में है कि जैसे आप बहुत आप बहुत ज्ञानी हो। वहां पे तो आपने चैलेंज भी, इसलिए मैंने आपको शुरू में कहा था यहाँ पे आप माफी मांग लो और आपकी हम फिर केस स्टडी करेंगे। आप इस तरह की चीजें आदमी करता क्यों है कि ऐसी क्या आदमी को परेशानी होती है कि आदमी पर्चा और पर्चा, यहाँ पे मैं कह रहा हूँ आपसे अच्छा एक एक आदमी पर्चा बना लेगा।
एक सेकंड एक सेकंड कपिल जी कपिल जी कपिल जी कपिल जी ये लड़का कुछ दिखा रहा है, एक बार वो दिखा दूं।
ये मेरी मम्मी जी है,
ये वीडियो दिखा रहा है अपनी माँ का।
ओके,
ओके,
जिनकी माँ नहीं रही है, माला चढ़ा हुआ है तस्वीर पे।
ना तो मैंने
ऐसा ना रहे पब्लिक को ये ना लगे कि भाई ये झूठ बोलने के
बिल्कुल
झूठ बोल रहा
लिए बोल रहा हो, हमने लाके खड़ा कर दिया कि तुम ये
अब तो फिर राम जी
मैंने स्वीकार तो
इसकी माता जी,
बोलेंगे कि ये इनकी मम्मी नहीं है।
किया था वो बात, स्वीकार नहीं, मैंने भैया से बोला तो नहीं था कि आप
ठीक है, मतलब मैं इसलिए दिखा दिया।
तो आपकी पर्ची इतनी गलत निकल रही है यार, मतलब कहीं आसपास भी कुछ नहीं है। और आप मुझे बताइए कौन सा आदमी हिंदुस्तान में किसको घर नहीं चाहिए?
अच्छा कपिल, doctor Kapil, doctor Kapil, doctor Kapil,
नहीं, जिन पे घर होता
हाँ।
मैं फिर कह रहा हूं, मैं फिर कह रहा हूं कि आप अभी भी उस संयम के साथ बैठिए।
है।
अगर बाबा तीन पर्ची इससे पहले बनाए जिसमें उन्होंने एक एक लाइन सही लिखी, दो लाइन सही लिखी, तो हो सकता है कि एक बार फिर से नेटवर्क दिक्कत हो गया हो, जैमर लगा हो, कनेक्शन में कुछ दिक्कत आ गई।
नहीं, मेरा कोई कनेक्शन नहीं है, मगर अब मैं बनाऊंगा नहीं, नहीं बना पाऊंगा,
एक दिल से मैं बैठे ना, तो एक आखिरी पर्ची इनका बता दीजिए, उसके बाद अब कोई पर्ची नहीं बनाने का रिक्वेस्ट होगा।
वो बहुत आस
अब आप
पर रोहित, वो
के
लोग बात कीजिए।
जो
बहुत।
साथ खड़े हुए हैं,
बात एक एक बात जो सही निकली थी
ठीक है,
आपने बुला के
वो बहुत जनरल बातें थी।
कोई नहीं। नहीं, मैंने नहीं बोला है,
नहीं नहीं आपने नहीं बुलाया महाराज जी, रोहित जी ने वहां बुलाया, बड़ी आस
नहीं मैंने नहीं बोला।
लेकिन यहाँ सब इसी आस में बैठे
के साथ वो आए हुए हैं, तो उनकी अर्जी स्वीकार कर लीजिए ना महाराज, क्या दिक्कत है?
ना मैं यहाँ सुन पा रहा हूँ ना मैं यहाँ सुन पा रहा हूँ।
नहीं देखो आप फिर जो मैं मैंने मैं मेरी बात सुनो,
देखिए ईश्वर सबके लिए काम करते हैं, आप ईश्वर के दास हैं, आप ईश्वर के दास हैं, तो आप ईश्वर से बोल सकते हैं कि हे ईश्वर इनकी भी पर्ची निकाल दो, क्या दिक्कत है महाराज जी? कोई दिक्कत थोड़ी है बताने में।
नहीं मैं जी
रिक्वेस्ट है प्लीज,
ये देखिए रिक्वेस्ट, अब
हाँ।
भैया जी
प्लीज रिक्वेस्ट है।
आपसे निवेदन कर रहे हैं, वो वो निवेदन कर रहे हैं,
नहीं निवेदन
थोड़ा परेशान हूँ, बता दीजिए थोड़ा सा,
नहीं, परेशान हो ना हो देखो ये तो आप जानो, मगर अब मैं पर्ची नहीं बनाऊंगा
क्या पता सही निकल जाए।
अब राम जी फरियादी फरियाद लेके आए हैं तो एक पर्ची तो बनती है।
ना, कोई बात नहीं है, गलत तो निकलेगी, गलत होगी तो कोई नहीं है।
तो नहीं पर्ची इनकी नहीं बनाएंगे।
नहीं जी जी नहीं,
हाँ, ये आपसे रिक्वेस्ट कर रहे थे।
नहीं बना पाऊंगा
अब ये पब्लिक की भी पूरी रिक्वेस्ट है कि एक आखिरी पर्ची आप इनकी बना देते,
जी। नहीं देखो मैंने आपके कहे मुताबिक छः से सात या पाँच या दो जो भी पर्ची बनाई है उसमें मैं गलत ही हूँ, तो फिर आप पर्ची क्यों बनवा रहे हो जी?
तो इसलिए पर्ची नहीं बनाएंगे आप। तो गलत क्यों हो गए फिर आप?
नहीं आप
नहीं नहीं, अभी एक बात बताइए, अब आप अगर आप मुझ पे इंडिकेट कर रहे हैं तो फिर मैं यहाँ से धैर्य अपना खो दूंगा।
नहीं, मैं आप पे आप पे क्यों करूँगा?
नहीं नहीं, आप क्या कहना चाह रहे हैं कि हम आपको मंच पे बुलाकर आपको हम गलत ही साबित करने के लिए कार्य कर रहे हैं? मैंने उनको बुलाया, मैं उनको जानता तक नहीं, मैं इनको बुलाया, उनको जानता नहीं, उस बच्ची को आपने चुना, मैं जानता भी नहीं, उसको तो आपने बुलाया, यहाँ से उनको बुलाया, ये जो भी लोग आए जो सही था, मैं यहाँ पे इन लोगों को बैठा के बोल रहा था धैर्य रखिए, वो एक लाइन सही हो गई।
हाँ
तो फिर आप ये बार बार क्यों, आपने इनके माता जी के बारे में लिखा, इसने दिखा दिया प्रमाण में कि मेरी माता जी को तो देहांत हो रखा है, वो तो नहीं नहीं, आप सुनिए आप सुनिए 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 सुनिए।
माता जी नहीं, एक मिनट, मैंने भैया से बहस तो नहीं करी ना।
अब ऐसा है कि आप बार बार अगर ये कहें कि किसी की इंटेंशन नहीं है आपको गलत करने की, आप ये बात स्पष्ट तौर पर जान लीजिए। आप अगर पूजा करते हैं हाथ जोड़ के, तो मैं भी यूं ही ऐसी पूजा करता हूं, और इसी सवाल से कह रहा हूं कि सनातन के लिए जैसे आप कार्य कर रहे हैं तो मैं भी कर रहा हूं, और हर कोई ये चाहता है कि आप सही हो जाए, इसलिए ये लोग बैठ के भी धैर्य से सुन रहे थे आपको पिछले एक डेढ़ घंटे से, ये सिर्फ सुन रहे हैं, इनको मैंने मौका भी नहीं दिया बोलने का।
हाँ सभी पूजा करते हैं। हाँ जी
किसी का उद्देश्य आपको गलत करने का नहीं था, आप गलत हो रहे हैं, आप गलत बता रहे हैं, आपकी पर्चियां गलत निकल रही हैं, और इस वजह से अब ये प्रश्न पूछेंगे और मैं इनको नहीं थामूंगा।
हाँ पूछ
मैंने इसलिए रिक्वेस्ट किया कि क्या अगर एक आखिरी पर्ची बनाएंगे,
नहीं पे आप पर उन्हें बात जो पूछना चाह रहे हैं पूछ सकते हैं।
मतलब आप पर्ची अब नहीं बनाएंगे ना, ठीक।
नहीं जी।
चलिए आप दोनों चले जाइए।
आचार्य राज मिश्रा, शुरू में आपसे कर रहा हूँ, पर्चियां सही हुई फिर उसके बाद गलत क्यों हो गई?
कहां पर सही हुई? कोई पर्ची?
हुई ना एक आध लाइन।
मैं एक बात बड़ा स्पष्ट कहना चाहूंगा शर्मा जी, मैं स्पष्ट कहूंगा जो अभी तक हो रहा है वो पाखंड हो रहा है। मैं क्लियर बता रहा हूं दादा, पढ़ लीजिए। ऐसे पब्लिक के साथ खेलना बड़ा स्पष्ट, मैंने बार बार एक श्लोक कोट किया और फिर कह रहा हूं कि इस प्रकार से हम सिर्फ समाज को गुमराह कर सकते हैं। सनातन ये कभी नहीं कहता है धर्म न दूसर सत्य समाना और आगम निगम पुराण बखाना, श्री रामचरितमानस की चौपाई है। सत्य के जैसा कोई धर्म नहीं है और आप जो कर रहे हैं सच्चाई में नहीं आता है। आप ये जानते हैं, अपने हृदय पे ये हाथ रख के, और अगर आपको लगता है कि आप जानते हैं, एक बात ध्यान रखिएगा, तो आप किसी अंधेरे में स्वयं को रख रहे हैं, ठीक है। आप ये सत्यता से जान लीजिए, अगर आपको ये करना है मेहनत कीजिए, इतना जितना आप कर रहे हैं ना इतना तो एक फेस रीडर आराम से पता कर लेता है। फेस रीडिंग करके आदमी को पता चल जाता है कि यार ये ये प्रॉब्लम इसके साथ होगी, आदमी के चलने से ये पता चल सकता है।
ना मैं
आपके हृदय में कुछ आ ही नहीं रहा है। ये इसका तात्पर्य बड़ा शर्मा जी, मतलब मेरी इच्छा नहीं कह रही कि मैं आपको ऐसा बोलूं, लेकिन धर्म की दृष्टि से जब मैं इस प्रकार का कोई भी पाखंड देखता हूं ना तो मेरा खून उबलने लगता है। हम लोग सनातन धर्म के लिए टीवियों पर डिबेट करते हैं, लड़ते हैं, लेकिन जब ये परिस्थिति देख रहा होता हूं कि जो मेरे खुद ही के सनातन धर्म के लोग हैं, हैं उनको कुछ लोग बुला करके और इस प्रकार अंधेरे में रख रहे हैं, तो फिर बहुत बुरा लगता है। तो ये सत्यता है, आप इस चीज को जानिए कि आपके ने कोई विद्या शायद कहीं स्कूल स्कूल से तो अध्ययन किया नहीं है, धर्मशास्त्र का अध्ययन आपने किया नहीं है, है ना।
नहीं,
I think मुझे लगता है कि कुछ भी अध्ययन ऐसा धर्म से रिलेटेड कुछ भी नहीं किया है।
कुछ नहीं, नहीं।
अब आप सोचिए, आप स्वयं सोचिए, धर्म का अध्ययन आपको नहीं, ज्योतिष का अध्ययन आपको नहीं, वेद इत्यादि का अध्ययन आपको नहीं, जो आपके अंदर आ रहा है वो एक्चुअल में आ ही नहीं रहा है, जो अंदर बता रहे हैं।
ना मैं मैं तो
अब सोचिए, आप आप क्लियर बताइए।
अब एक बार सुन भी लीजिए, सुन भी लीजिए।
हाँ नहीं नहीं मैं सुन बात लूं,
हाँ हाँ
नहीं,
जो अंदर आ रहा है वो आ ही नहीं रहा है, तो फिर आप कौन? आप कुछ भी नहीं।
अब जब आप सुन लीजिए क्या हो गया,
देखो ना तो मैं कोई ग्रंथ, आपने सही बोला, कोई ग्रंथ नहीं पढ़ा, कोई वेद नहीं पढ़े, कोई मैंने भागवत गीता पुराण नहीं पढ़े हैं, ठीक है।
हाँ वो मैं देखकर समझ गया था, राइट
मैं किसान हूँ, बस ये है खेती। एक मिनट, मैं पूजा करता हूँ अपने मंदिर पर, ठीक, किसी को लाभ होता है मैं क्लियर कहता हूँ भैया अगर तुझे लाभ है तो आना, बिल्कुल मत आना।
दादा। हाँ हम्म हम्म दादा मेरी शर्मा जी, मेरी मेरी राम कुमार जी, मेरी मेरी बात सुन।
क्यों? एक मिनट, आज जैसे मैंने आपकी धैर्य से सुनी, आप मेरी धैर्य से,
मैं, हाँ मैं मैं आपको एक बात बता रहा हूं।
नहीं सुन लीजिए ना आचार्य जी, पूरी कर लीजिएगा, उनको अपनी बात रख लीजिए, फिर आप ही को बात करा
यस
हाँ आपसे ही करूँगा।
हाँ बोलिए।
दूसरा क्या है, मैं किसी पे कोई ज़बरदस्ती या कोई चीज़ या किसी से पैसा कमाना मेरा ध्येय नहीं है उसमें। मेरे पिताजी ने ये कार्य किया, मुझे ये मिला, मैं कर रहा हूँ और आराम भी मिल रहा है पब्लिक है, ये आप वहाँ मरीज से पूछ सकते
दादा, दादा ये नहीं है। अब एक बात आपको मैं बता रहा हूं, आप शायद ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि मैं पैसा नहीं ले रहा हूं, डॉक्टर नहीं है और वो कह दे कि जी मैं पैसा नहीं ले रहा हूं, मेरे पास आओ मैं दवा दूंगा, यार कमाल की बात है।
जी जी जी।
हाँ, मेरे दवा से किसी को आराम तो होगा नहीं, तो बेचारा उससे अच्छा तो मैं कह दूं उसके पास चला जाए जो पैसा ले रहा है, डॉक्टर के पास चला जाओ, हॉस्पिटल चला जाए, इलाज करा दे, कम से कम ठीक तो हो जाएगा।
हम सलाह देते हैं डॉक्टर की, जो डॉक्टर
तो सुन लीजिए, अब आप सबसे पहले सोचिए, आप मुझे, मैं क्लियर कह रहा हूं, एक किसी का कुछ नहीं निकल सकता और नहीं निकल नहीं है आपके पास, ये कंफर्म है। वेद का अध्ययन नहीं, अगर आपने भागवत पढ़ा होता ना, रामायण पढ़ा होता ना, तो शर्मा जी क्लियर कह रहा हूं ये करते ही नहीं, क्योंकि धर्म इस प्रकार की गवाही कहीं पर देता ही नहीं है।
राम जी, सबसे पहले तो अपने मन से एक ये बात निकालिए कि हम यहाँ पे सब लोग बैठे हैं आपको गलत ठहराने के लिए। बिल्कुल ये आप अपने मन में ये शंका मत रखिए।
नहीं, मेरे मेरे मन में नहीं है ये।
अभी दो तीन पर्चे में एक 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 बात सही हुई, पर वो तो बहुत जनरल बातें थी राम जी। यदि आप खुद भी टटोलेंगे, बहुत ही साधारण सी बात थी। यहाँ पे सब बच्चे हैं, कोई स्टूडेंट है, कोई कॉलेज में है, कोई करियर देख रहा है, कोई जॉब ढूंढने के लिए आया है, तो फ्यूचर के बारे में तो सब लोग सोचते हैं, अपना लाइफ के बारे में, काम के बारे में, जॉब के बारे में तो सब सोचते हैं। और आ, ऐसा नहीं है कि आप जैसे कह रहे हैं कि मैं जो भी बोलूँगा उसको गलत ही बताएंगे, मेरे लिखे हुए को सब लोग गलत बताएंगे, जी नहीं, ऐसा बिल्कुल कुछ नहीं है। और आ, हमें नहीं लगता कि एक भी बात तो ठीक हुई है। आपने कहा यह आपको विरासत में मिला है, आपके पिताजी के अंदर ये शक्ति थी, ये कला थी और वो आप में आई है, पर हमको तो यहाँ पे स्टूडियो में तो ऐसी कोई शक्ति कला दिखी नहीं।
हम्म।
और यदि आप कहते हैं कि ये शक्ति मेरे साथ दरबार के साथ जुड़ी हुई है, वहीं पे होती है, तो राम जी ये बिल्कुल ही असत्य बात है। यहाँ पे कोई इस बात पे नहीं विश्वास करे।
बहुत देर से हम आपको सुन रहे हैं। पूजा करना पाप नहीं है, लेकिन पूजा व्यक्तिगत अपने लिए कीजिए। पूजा के नाम पर आप जो मासूम लोगों को छल रहे हैं, जो धोखा दे रहे हैं, जो पर्ची बनाने का ड्रामा कर रहे हैं, उसको आज से और अभी से बंद कीजिए।
नहीं, उन्हें मैं कोई बुला के ला रहा हूँ ये मैं उन्हें जबरदस्ती रोक रहा हूँ।
नहीं, बुला के बुला के आप नहीं लाते, बुला के आप नहीं लाते, बुला के जो जो आप मार्केटिंग कर रहे हैं ना, जिस मार्केटिंग के माध्यम से आज इतने बड़े मंच पर आप बैठे हुए हैं, उसी मार्केटिंग के माध्यम से लोग आपके पास आते हैं।
नहीं
और वो गांव की भोली भाली जनता है जो डॉक्टर्स के, जिनको डॉक्टर्स के पास जाना चाहिए, वो डॉक्टर्स के पास ना जाके वो आपके चक्कर काटते काटते अपने आप को इतना बीमार कर लेते हैं कि शायद उनमें से कुछ लोग मर भी जाते हो। तो प्लीज इस पाखंड को बंद कर दीजिए। मैं कह रही हूँ, आप जिसकी भी पूजा कर रहे हैं उस देवता का भी अपमान कर रहे हैं, क्योंकि उसका नाम लेकर या लगातार आपकी पर्चियां गलत निकल रही है तो उस शक्ति का भी अपमान आप कर रहे हैं।
हाँ। सुन लीजिए इनको भी।
आप ब्राह्मण हैं, आपको इससे डरना चाहिए। ये पाप आप मत कीजिए।
और
पाप
दूसरी
आप ये
नहीं नहीं, एक सेकंड, एक एक
देख,
पाप कर रहे हैं,
एक
मे, मे,
आप
एक एक
मेरी भी बात
ये पाप कर रहे हैं।
हाँ बोलिए बोलिए, वो आप सुन लीजिए, इनकी बात भी सुन लीजिए, एक दोनों पक्ष।
देखो, मेरी भी बात है कि पहली बात तो यह है मैं किसी पर चक्कर नहीं लगवाता। दूसरी बात, एक मिनट, नहीं मैंने देखो देखो एक एक मैं बता रहा हूँ ना आपको, भाई सुनोगे जब तो बताऊंगा कुछ।
नहीं नहीं, चक्कर क्या चक्कर क्या नहीं लगवाते, मतलब क्या करवाते हैं फिर आप वो बता दीजिए। हम दो दिन, एक दिन सुनिए राम जी, उस दिन हमने अपनी डिबेट को इसीलिए बीच में रोका क्योंकि आपने ये चैलेंज स्वीकार किया कि मैं स्टूडियो आऊंगा और वहां आकर मैं पर्चियां बनाऊंगा। यहाँ आकर आप एक भी पर्ची नहीं बना पाए और आप ये कह रहे हैं कि मैं किसी से चक्कर नहीं लगवाता। फिर ये बता दीजिए कि आप आखिर करते क्या है?
नहीं मेरी बात आप आप सुनोगे आगे की जब तो। मैं मेरे पास आ रहा है, लाभ नहीं मिला भैया, या तो आप किसी डॉक्टर को
मेरे पास आ रहा है, मेरे से
एक
दिखाएं बड़े को।
लाभ नहीं
मिनट सुन लीजिए यति जी,
नहीं
मिला तो फिर किसी
पहले सुन लीजिए
मैं क्लियर कहता हूँ,
दूसरे पाखंडी के पास चले जाओ।
यति जी, इनकी लाइन पूरी होने दीजिए, लाइन पूरी होने दीजिए।
मैं क्लियर कहता हूँ, दवा दुआ दोनों की जरूरत है।
हाँ,
मैं क्लियर कह के चलता हूँ सबसे।
क्या दुआ, आप आप क्या कर रहे हैं?
मैं ये नहीं है कि अपने ही पास चक्कर लगवाऊंगा, मैं क्लियर कह देता हूँ भैया आपको दवा और दुआ दोनों की जरूरत है।
आपकी पूजा में भी सत नहीं है पंडित जी, आपकी पूजा में भी सत नहीं है।
मैं क्लियर कह के चलता हूँ ये बात।
क्या क्या दुआ करते क्या दुआ करते हैं?
अभी मिश्रा जी ने बहुत स्पष्ट कहा था,
मैं एक सेकंड पूछ लेता हूँ ना, क्या क्या दुआ करते हैं?
हम तो यही कहते हैं बाबा जो इसकी परेशानी है उसे दूर करना और इनके दुख दूर करना।
दुआ के लिए दुआ के लिए दादा कोई मंत्र
तो वो तो वो खुद भी कर सकता है।
अभी तो अभी तो परेशानी में आप दिख रहे हैं।
इत्यादि, कोई धर्म ग्रंथ क्या करते?
एक सेकंड, अच्छा ये क्या करके बोलेंगे ना, अभी तो परेशानी में आप दिख रहे हैं, सारे लोग अभी आपके ऊपर हावी हो रहे हैं, तो अभी एक बार ऐसा कोई निदान निकालिए ना, रास्ता निकालिए ना।
नहीं हावी नहीं, दे, देखो उन उनकी बात सही है, हावी हो रहे हैं, वो अपनी बात रख रहे हैं, मैं अपनी रख रहा हूँ
नहीं, वो बात जो रख रहे हैं वो तार्किक रख रहे हैं। अब इसको आधार मैं बताता हूं, आपने अभी तक वो प्रमाण नहीं दिया जिससे मैं इनमें से किसी को भी अब चुप करने को बोलूं कि नहीं आप गलत हैं।
जी।
मैंने इसलिए सबसे ज़्यादा पहले मैंने मौका आपको दिया, आपने जो जो क्लेम किया मैंने उन क्लेम को सामने ऑन स्क्रीन रखा, क्योंकि आपने जो बोला ऑन रिकॉर्ड बोला।
हम्म हम्म
आपकी पर्चियां गलत हुई, आपकी, फिर भी मैंने मौका दिया पर्चियां। और दूसरी चीज़, आप कह रहे हैं पूजा करना गलत है, किसी भी एक शख्स ने, किसी ने भी नहीं कहा कि आप पूजा मत कीजिए, पूजा कीजिए, वो तो आपकी भावना है, वो तो आपकी श्रद्धा है, जिस धर्म में लोग हैं वो पूजा करें जैसे करना है। लेकिन ये कह रही हैं कि पूजा के नाम पे जो आप पर्ची बनाते हैं उससे लोग भ्रमित हो रहे हैं, क्योंकि वो क्रिया ही गलत है। और इन्होंने, राज मिश्रा जी ने जो यही कहा कि किसी भी धर्मशास्त्र में ये पर्ची बनाना लिखा हुआ नहीं है।
आप यही बताते हैं ना कि मैं जिनकी पूजा करता हूँ उन्हीं शक्तियों की वजह से मेरे दिल में एक आवाज उठती है,
अब आप
मेरे
यही तो क्लेम है
अब
दिल में आवाज उठती है
आपका। नहीं, वो आवाज उठती कैसे है?
आपको अब आपको एक विरासत वाला प्रमाण देता हूं।
नहीं, अभी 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 अभी
विरासत
मैं यहाँ किसी के लिए भी मेरे मन में कोई आवाज नहीं उठ रही, मैं माँ भगवती की साधक हूँ, लेकिन मेरे मन में तो किसी के लिए कोई आवाज नहीं उठ रही।
नहीं, अभी नहीं, अभी नहीं, अभी नहीं, अभी नहीं, अभी नहीं। डॉक्टर कपिल,
जी।
देखिए, भटके हुए लोगों को भटकाना इससे ज़्यादा बड़ा अपराध कोई नहीं है। जो लोग आपके पास अगर आते हैं अपनी तकलीफ़ों में, तभी आदमी जाता है ना ऐसे। अब उसको इतनी ऑलरेडी तकलीफ़ है, अगर आपके पास पावर है जो आप क्लेम करते हैं, यहाँ पे आपकी पावर फेल हो गई। उस दिन आउट ऑफ कोर्स मैंने ऑनलाइन भी आपसे एक सवाल पूछा था, वो जो इनके जो रिपोर्टर थे वो बता दीजिए वो किस शहर के हैं। आपने शहर नहीं बताया, आपने स्टेट बताई, बिहार।
बिहार बताया था।
आपके
स्टेट आपने इसलिए बताई क्योंकि आदमी को देख के इतना तो आदमी को आइडिया हो जाता है बोलचाल से ये किस स्टेट का है, स्पेशली आप जैसे जो लोग गांव से आते हैं। अगर आप पैसे नहीं भी लेते हैं, ये आपको सर्टिफिकेट नहीं देता है किसी को घुमाने के लिए। जो एक बेचारा गरीब आदमी है जिसको समझ नहीं आ रहा, जो पढ़ा लिखा नहीं है, आप खुद पढ़े लिखे नहीं है, आपको तो अब आपको इतने आप शहरी लोगों से मिलते हैं, आप यहाँ आपको उनको कहना चाहिए यार मेरे पास मत आओ, मेरे ऊपर वाला कह रहा है मेरे पास मत आओ, सीधा डॉक्टर के पास जाओ, कोई गांव के पढ़े लिखे आदमी के पास जाओ, कोई टीचर के पास जाओ, वो तुम्हें सही रास्ता दिखाएगा।
नहीं,
आप कौन होते हो यार? ना तो आपके पास पावर है, ना आपके पास, आप बातें इतनी बड़ी बड़ी कर रहे हो, ये सही बात नहीं है दोस्त।
क्यों? मैं किसी को मान लो मंदिर में कोई आया पूजा करने, मैं सही नहीं हो रहा जी, वो बोलते हैं जैसा भगत जी मैं सही नहीं हो रहा, गांव की भाषा है भगत जी। तो मैं कहता हूँ भैया हाथ दिए देता हूँ, डॉक्टर के पास जाना, तुझे दवा दुआ दोनों की जरूरत है, ये नियम कर लेना, जल दे देना बाबा के नाम का और बाबा के नाम की जोत जला देना।
पर्ची किस कंडीशन? नहीं नहीं, पर्ची
हाँ,
फिर पर्ची
फिर किस कंडीशन में आप
पर्ची कहां से आ गई?
पर्ची किस बात पे आ गई?
वो पर्ची
पर्ची फिर किस कंडीशन में बनाते हैं?
हाँ
वो दरबार में निकालता हूँ और एक हाँ उसमें फिर मैं एक शर्त रख देता हूँ, क्लियर ही कहता हूँ भैया सत्य लिख रही हो सत्य बोलना और झूठ बोल लिख रही हो
तो दरबार लगाते हैं ना आप?
नहीं नहीं, एक एक एक
तो झूठ बोलना।
एक सर पॉइंट है मेरा,
एक एक मिनट, नहीं नहीं, एक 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 मिनट,
ये तरीका
रोहित जी मेरा पॉइंट रहेगा।
रोज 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 जी, एक एक और चीज है मेरी बात।
अमर इसके बाद आप, अमर इसके बाद
आप देखिए बाबा, आपका यार कैसे कमाल यहाँ पे हो रहा है। आपने सबसे पहले वो जो बेटी आई थी, आपने उसको कहा यहाँ पे जो तुम सोच रहे हो, यहाँ पे जो तुम सोच रहे हो मैं वो लिख रहा हूं।
जी। हम्म
आहिस्ता आहिस्ता आप देखिए इनका ट्रांजिशन कैसे हुआ। ये सोच रहे हैं जहां पे लोग सोच रहे हैं, अब ये वो नहीं लिख रहे थे, ये उनके फ्यूचर के बारे में, करियर वगैरह, जैसे वो जो आए थे जो इस्लाम रिलीजन के हैं, उनके जो उन्होंने अपने मन में जो चीज़ें सोची थी वो नहीं लिख रहे थे, अब उनके बारे में लिख रहे थे। तो आपको खुद ही कंट्रोल नहीं है और आपके पास खुद पावर नहीं है। अगर आप किसी को नहीं भी बुला रहे, पर आप ये तो दावा कर रहे हो ना आपके पास पर्ची की पावर है, और आप कह रहे हो मेरे ऊपर विश्वास करना है करो, नहीं
आपकी पर्ची बनवा दूं? डॉक्टर कपिल,
मैंने
तो अपने घर जाओ।
डॉक्टर कपिल आपकी पर्ची
आप कौन
मैंने पर्ची का
बनवा दूं?
होते हो ये
नहीं, मना
कोई दावा नहीं करा,
कहने वाले यार?
कर दिया उन्होंने,
दावा कोई नहीं करा मैंने,
आप कौन हो?
कोई पर्ची नहीं बनाएंगे।
ये दावा है आपका कि आप पर्ची लिख सकते हो?
नहीं,
ये दावा है आपका कि गुरु का आपके ऊपर आशीर्वाद है? यहाँ पे कौन आदमी है जिसका गुरु के ऊपर आशीर्वाद दिए? ये छल क्यों कर रहे हो यार?
सबके ऊपर होता है, सबके ऊपर होता है गुरु का आशीर्वाद।
शर्म आनी चाहिए आपको। तो मानो फिर गलती मानो, शर्म आनी चाहिए यार आपको।
Doctor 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 Kapil doctor Kapil आ, आपकी पर्ची बनवा दूं तब आपको यकीन हो जाएगा?
मैं मिश्रा जी के बनवा दो मुझे बस।
के पीछे के
रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स। मुझे सिर्फ इतना बता दीजिए ऑडियंस, आप लोगों ने जो अभी तक देखा उसमें बाबा सही करते हुए दिखे या गलत करते हुए दिखे?
Waste people's time.
अगर सही करते हुए दिखे तो हाथ उठाइएगा, गलत करते हुए दिखे तो हाथ मत उठाइएगा। बताइए, किसी ने हाथ नहीं उठाया है, बाबा आप गलत करते हुए दिखे। अब मेरा सवाल है, हाँ या ना में बोलिएगा, क्या बाबा अभी पाखंड करते हुए पाखंडी नजर आ रहे हैं आपको, या बिल्कुल बाबा भोले भाले सीधे साधे, उनको समझ नहीं आया, उन्होंने जो किया उनको माफी मांग के सब कुछ खत्म करना चाहिए? क्या बाबा पाखंडी लग रहे हैं, हाँ या ना? इतनी न्यूट्रल ऑडियंस हो, हाँ या ना?
Yes yes
yes,
पाखंडी है कि
yes yes.
दोनों हाथ ऊपर किए हैं Rohit जी मैंने, दोनों हाथ अपने, दोनों हाथ इसलिए ऊपर किए
एग्जैक्टली.
नहीं नहीं, अमर
ये भी
हैं क्योंकि
आपको माफी
ऑडियंस बोल रही है,
पनिशमेंट नहीं मिली है,
मांगनी चाहिए।
ये भी ऑडियंस बोल रही है कि आप पाखंड कर रहे हैं।
दोनों हाथ ऊपर नहीं।
ऑडियंस ने देखा, समझा, सुना और उसके बाद कह रही है। किसी के जुबां पे मैंने शब्द नहीं डाले हैं, ठीक है। अब एक पहलू जहां पे रुक गया था, अब देखिए आप अपनी बात रखिए अमर, लेकिन आज बात अलग तरीके से आपको रखना है।
जी।
बाबा की पर्ची, बाबा की मन की बात, कुछ ऐसा मन की बात करते हुए बाबा के साथ कंक्लूड कीजिए जिससे एक संदेश भी जाए कि ये एक ट्रिक होता है, इस ट्रिक में भी शायद बाबा को भी और प्रैक्टिस करने की ज़रूरत।
ठीक है, मैं शर्मा जी से बस एक गुजारिश करना चाहूँगा आपसे, और ये एक विनम्र छोटे भाई का निवेदन समझिएगा। जिस प्रकार से आपने अभी मना किया ना कि मैं अब पर्ची नहीं बनाऊंगा, मैं चाहता हूँ इसको आप अपने मन में पक्का कर लीजिए कि अब आज के बाद मैं पर्ची नहीं बनाऊंगा और किसी की नहीं बनाऊंगा।
कैसे आप क्लियर करते हैं कि इसके ऊपर भूत प्रेत है या नहीं है? आपने कुछ पढ़ा नहीं है, राइट?
हाँ, मैंने
आपने खुद कहा मैंने कुछ नहीं पढ़ा। विरासत में आपको पता है कुछ मिलती नहीं, मैं उसका एक प्रमाण भी आपको दे देता हूं।
नहीं नहीं, मैं लंबा नहीं कर पाऊंगा आचार्य जी, नहीं नहीं, मेरे पास
मैं इसको इसको
ओके, विरासत में
इतना समय नहीं है।
सर मैं ये कहना
हाँ
कुछ मिलती नहीं,
चाह रहा हूं, इसको
हाँ, मैंने इसलिए सबको
कैसे क्लियर
हम साबित करें सर, हम साबित करें मंच पे किसी का मन कैसे पढ़ते।
मौका दिया। अब वो जल्दी अमर, मेरे पास आखिरी दो मिनट है अमर, मैंने इसलिए पहले मौका दिया था कि आप प्रूव कीजिए। हाँ, आपने उस पर थ्योरी पे चले गए आप, प्लीज बी प्रैक्टिकल,
ठीक है, मैं यहाँ पे प्रूव करता हूँ। ठीक है सर, कोई नहीं, मैं प्रूव करता हूँ। मेरे पास इतने लोग यहाँ बैठे हुए हैं, मैं आ, किसी एक को मैं चाहूँगा बुलाना यहाँ पे।
आप अपने मन से चूज कर लीजिए।
आप आएंगे सर यहाँ पे, क्योंकि आप आए थे और आपकी पर्ची यहाँ पे गलत हुई थी, राइट सर? आ, आप इस तरफ आए।
आइए साइड आइए,
क्या नाम आपका सर?
अजीत कुमार,
सर माइक पे बताएं अपना नाम।
अजीत अनुराग।
अजीत जी, आपके बारे में जो लिखा जो बताया गलत था, राइट? आ, मैं समझता हूं कि हमारे पास में जो इन्फॉर्मेशन होती है वो निकालना बड़ा आसान होता है, लेकिन सर मैं समझता हूं कि मोबाइल एक ऐसी चीज होती है आज के टाइम में, डिवाइस किसी को कोई देता नहीं किसी को, और मोबाइल का एक पासवर्ड भी होता है, वो बड़ा सिक्योर होता है।
बिल्कुल, या बिल्कुल, या
तो you have a phone right now? Please sir निकाल अपना फोन। सर ये लॉक करके दीजिएगा मुझे, लॉक है ना, तो इसका ये पासवर्ड किसी को यहाँ पता हो?
हाँ लॉक ही है जी।
यहाँ पे ये छः डिजिट का आपका फ़ोन है और मैं इसकी ब्राइटनेस कम करूँ ताकि कैमरा पे आ जाए।
नहीं, किसी को नहीं। हाँ जी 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 बिल्कुल।
सर छः डिजिट का पासवर्ड लगा हुआ है यहाँ पे। मैं कैमरामैन को चाहूँगा कि ये पासवर्ड पे जूम करे। शर्मा जी, इनके फ़ोन का पासवर्ड है, क्या आपको संदेश आ रहा है ऊपर से? इनका पासवर्ड खोल सकते हैं आप?
नहीं, मैंने पहले ही मना करा था ऐसी चीज
तो गाड़ी लग
नहीं आ रहा ना?
नहीं।
मैं दिखाता हूँ आपको।
मालवीय नगर फास्ट,
सर क्या इसका पासवर्ड किसी को पता है यहाँ पे?
बिल्कुल नहीं, किसी को नहीं,
मालवीय नगर में
और ये बिल्कुल सिक्योर है, सेफ फोन है।
बिल्कुल सिक्योर जी हाँ।
एंड वॉच, ऐसे फिंगर कीजिए आप, टच कीजिए फिंगर में, जो भी आपके फ़ोन का पासवर्ड है, क्या मुझे पता है पहले से?
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, नहीं बिल्कुल नहीं।
क्या आपने बताया मुझे या प्लान किया हमने यहाँ पे? नहीं। सर इसका कितने डिजिट का पासवर्ड है? छह डिजिट का पासवर्ड है।
हाँ, सिक्स डिजिट।
मन में लेके आइए अपने, राइट, एग्जैक्टली
खुल गया?
अमेजिंग, मैं विश्वास नहीं कर पा रहा हूँ।
वन टू, मैं पब्लिक कर लेता हूँ, वो चेंज कर लेंगे आप।
नहीं नहीं मत बताइए, वो आप कर लीजिएगा।
One two two six two six.
By God, बिल्कुल आ, मैं खुद शौक हूँ कि ये कैसे हो गया।
Anurag ji आपका फोन है, मेरा फोन नहीं है ये
ये मन की बात पढ़ी
हाँ, अब इसको हम कह सकते।
आपने, सोचा था मन में ना अभी, और इन्होंने लिख दिया।
हाँ, ये मैंने मैंने सोचा था, हाँ लिख दिया।
अच्छा अमर, मन की बात पढ़ ली, ये कौन सी विद्या थी या ट्रिक थी?
जी।
हाँ
ये मैं बता दूं दर्शकों को, अनुराग जी बिल्कुल ये ट्रिक है, और बाबा भी जो कर रहे हैं वो ट्रिक है,
जी।
ठीक है, आप बैठ जाइए अमर, बैठ जाइए अमर, बैठ जाइए।
ठीक है, लेकिन ठीक है, हाँ जी हाँ जी हाँ जी, नहीं लेकिन आप बंद करके जाएं इसको, आप इसको बंद कीजिए आज
उस ट्रिक में थोड़ा सा बाबा को भी महारत हासिल करने करना जरूरी है। अब बाबा देखिए, अब मैं अब अब मैं आपको जो है एक बात, अब क्योंकि अब अब किसी तरह के किसी पहलू का बचा नहीं, अब दर्शकों के पास सत्यता पहुंच चुकी है, ठीक है।
जी।
जो संदेश जाना था, ये जो अमर ने किया ना, वो मन की बात पढ़ने का दावा करके, और देखिए अगर ये अमर आपके गांव में बाबा अमर बन के बैठ जाएं और मन की बात पढ़ के ऐसे करने लगे, तो मुझे लगता है आपके पास जो दरबार में लोग आते हैं ना, उनका मूवमेंट इधर ज़्यादा हो जाएगा, और आपके साथ जो लोग बैठते हैं ना कोऑर्डिनेशन में, बाबा ऐसे करेंगे, वो सारे कोऑर्डिनेटर यहाँ पहुँच जाएंगे, तो बाबा फिर आप अकेले पड़ जाएंगे।
जी, हम्म
इसलिए दिक्कत क्या है ना बाबा, जो पर्ची आपने कहा ना कि मैं दरबार क्यों बंद करूँ, पर्ची क्यों, पाप से बचिएगा। कैसे मैं बताता हूँ।
बताइए।
आप किसी को अंधविश्वास के गर्त में ना धकेलिए, बाबा का नाम खराब मत कीजिए जो कहते हैं आपके दिल में, क्योंकि अगर उनकी आप साधना करते हैं, आराध्य है ना, तो ये आपकी जिम्मेदारी बनती है कि उनके ऊपर, उनके नाम के ऊपर कोई दाग या धब्बा ना लगे। आज इस मंच पर आपको प्रमाण देना था इन सब के सामने, आज उन बाबा का नाम लेकर आपने पर्ची बनाई और सबको गलत कर दिया। इसमें गलत आप जितने नहीं हुए ना, बाबा को आपने ज़्यादा बड़ा गलत कर दिया, उनके नाम को आपने कहीं ना कहीं दागदार करने की कोशिश की है, आपने की। इसलिए मैं कह रहा हूं कि पर्चा बना के लोगों को उस झोंके में क्यों डाल रहे हैं? अगर वो बीमार है जाने दीजिए डॉक्टर के पास। ये उम्मीद मत जताइए कि प्रेत बाधा आएगी और हट जाएगी, मत जताइए। एक एक फाइनल कमेंट कपिल आप दे दीजिए, एक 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 लाइन में प्लीज, एक एक लाइन में।
मैं तो यार ये कहूँगा सिर्फ आपको, भगवान आपके साथ उस दिन रहेंगे और हमेशा आपके गुरुजी भी रहेंगे जिस दिन आप इस चीज़ को छोड़ दोगे। और अपनी, आप किसान हो, हमारे अन्नदाता हो, हम उसके लिए आपको प्रणाम करते हैं, और वही चीज़ आप करो तो मैं आपको सौ बार प्रणाम करूंगा। ये अगर आप चीज़ करेंगे तो बहुत
ओके फाइन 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 यति जी,
मैं
गलत है।
हाँ अमर,
किसान का ही काम करता हूँ।
मुझे लगता है मुझे लगता है कि राम जी आज आपको यहाँ पे माफ़ी मांगनी चाहिए, क्योंकि सनातन का आप उपहास कर रहे हैं और सनातन में इस इस तरीके के पाखंड की
हाँ
नहीं, मैं सनातन का कोई अपमान नहीं कर रहा हूँ।
कोई जगह नहीं। और क्या कर रहे हैं आप, बहस की बात ही नहीं, माफ़ी मांगनी चाहिए।
ये हम जनता पे छोड़ते हैं अब। अमर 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 फाइनल कमेंट।
महाराज जी मांग लीजिए माफी, क्या दिक्कत है, क्या दिक्कत है?
ठीक है आचार्य जी,
मैं बड़ा स्पष्ट कहना चाहूंगा, अगर आप पर्ची कंटिन्यू रखते हैं तो आप भगवान के साथ और जिन बाबा की आप बात कर रहे हैं, आप दोनों के साथ जो है वो धोखा कर रहे हैं।
मैं
पब्लिक के साथ तो कर ही रहे हैं, उन दोनों के साथ कर रहे हैं।
मैं मैं कोई धोखा नहीं कर रहा हूँ, मैं पूजा करता हूँ।
निवेदन करूंगा पर्ची बनाना बंद कर दीजिए, पर्ची बनाना बंद कर दीजिए प्लीज,
और दूसरा, अगर देखो, मैं अगर किसी को पूजा बाबा की बता रहा हूँ, ज्योति बता रहा हूँ या जल देना बता रहा
पर्ची बनाना बंद कर दीजिए, मैं बता रहा हूं।
उसमें कोई गलत नहीं है भाई साहब, यहाँ
हूँ,
वो सब वो सब
नहीं नहीं, उसमें
कोई नहीं कह रहा आपको ऐसा करने,
परफेक्ट, उस पर मना नहीं कर रहे।
गलत नहीं, सिर्फ पर्चे की बात हो रही है महाराज, सिर्फ पर्चे की
कोई मना नहीं कर रहा, सिर्फ पर्ची
पर्ची पर्ची
बात हो
से दिक्कत है,
गलत
रही है,
सिर्फ पर्ची की बात कर रहे हैं, ये
कर रहे हैं आप, पर्ची मत बनाइए, पर्ची आप
सिर्फ पर्चे की बात हो रही
पूजा बीच में
गलत कर रहे हैं,
है।
मत लाइए प्लीज, ये गलत
वो वो नहीं है बिल्कुल।
अच्छा पर्चे के
गलत दिशा में आप चले जा रहे हैं और ये भटकाइए मत, इनके ऊपर आरोप मत लगाइए
हाँ वही हम कह रहे हैं ना आपको, हम ये नहीं कह रहे कि आप पूजा मत करिए, आप
और मैं तो यस,
कि आपने पूजा करनी,
पूजा कीजिए,
और मैं
कोई
लेकिन हम सब इतना कह रहे हैं कि आप अपनी पर्ची बनाना बंद कर
पूजा का तो सबको अधिकार है।
पर्ची बंद कीजिए, पर्ची करा।
दीजिए, पर्ची बंद कर दीजिए।
हाँ Nupur, okay okay okay, Nupur Nupur Nupur,
आज ये मंच पे बोल के जाइएगा।
देखिए राम जी, हम सबको यहाँ पे ये लगता है कि आपने ये मार्ग चुना है प्रसिद्ध होने के लिए। आजकल वैसे दो ही चीज़ें चलती है सबसे ज़्यादा, एक बाबा और एक ढाबा।
तो आपको लगा होगा कि मैं बाबा बन जाता हूँ और अपने गांव अपने ज़िले में बहुत प्रसिद्ध हो जाता हूँ। तो ये बहुत ही बड़ा पाखंड है। यदि यहाँ पे सब लोग आपको बोल रहे हैं माफ़ी मांगने के लिए, देश से माफ़ी मांगिए, भगवान से माफ़ी मांगिए,
कंक्लूड कंक्लूड नहीं नुपुर, अब बस कंक्लूड कीजिए।
पहली बात मेरी बात सुनो, नहीं
उन लोगों से माफ़ी मांगिए, आप कोई हमारे से पर्सनली माफ़ी नहीं मांग रहे।
नहीं, राम जी माफी मांगने से कोई छोटा नहीं होता।
नहीं अब अब हो गया, अब हो गया, अब हो गया, बस फाइनल कमेंट, मेरे पास समय इतना ही है। मैं आपसे आखिरी पूछ रहा हूं, क्या आप माफी मांग रहे हैं
जी नहीं, मैं पूजा के बारे में कोई माफी नहीं मांगता।
पूजा
मैं
पूजा के बारे में? फिर आप गलत
पूजा
पूजा करता हूँ,
जा रहे हैं,
की तो बात ही नहीं करी।
नहीं मैं
पूजा के बारे में
ये जो
धाम पे
किसी ने नहीं रोका
पर्ची, ये जो
बैठूंगा,
आपको। आपको पर्ची बनाने की कला पे जो आप गुमराह कर रहे हैं, क्या आप
ये जो आप पर्ची बना रहे हैं, इसके लिए माफी मांगनी चाहिए।
मैं किसी को कोई गुमराह नहीं करता, मैं क्लियर कहता हूँ गलत है या सही है वो आप बोलें।
उस पर माफी मांग रहे हैं? तो यहाँ क्यों पर्चियां गलत हो गई? तो फिर ये तो वही हो गया, जब आपको ये पता ही नहीं कि गलत है कि सही है, तो फिर आप गुमराही तो कर रहे हैं ना भाई साहब।
नहीं गुमराह क्यों कर रहा हूँ मैं?
जब आपको खुद नहीं पता कि आप गलत कर रहे हैं या सही कह रहे हैं, तो जब आप खुद सस्पेंस में हैं, कंफ्यूजन में हैं, तो दूसरे को कहां से रास्ता दिखाएंगे?
नहीं मैं मैं कैसे कह दूं कि मैं भगवान हूँ?
और यही आधार है, यही आधार है पब्लिक के सामने ये जाने के लिए संदेश कि भाई साहब आप ये गलत कर रहे हैं, कि आप गुमराह हो रहे हैं और गुमराह कर भी रहे हैं, आप खुद भी जो है ना भटक रहे हैं मार्ग से।
नहीं,
आपको पता है कि आप जो बता रहे हैं वो सही है या गलत है, मुझे नहीं पता, बट मैं पर्ची बना रहा हूं, तो ये गलत है ना भाई।
हाँ पर्ची बना देता हूँ।
आपको जब पता ही नहीं कि हंड्रेड
बनी नहीं ना पर्ची आपकी
अरे पर्ची
परसेंट ऑथेंटिक है
तो।
बन ही नहीं सकती, आप एक पर्ची नहीं
तो फिर क्यों बना रहे हैं? एक डॉक्टर के पास जाए और प्रिस्क्रिप्शन पे डॉक्टर कुछ भी लिख दे, उसको ये पता नहीं है कि इससे बीमार ठीक होगी कि नहीं होगी, तो वो डॉक्टर कैसे कहलाएगा भाई साहब?
हाँ
वो झोला छाप कहलाएगा। इसलिए ये आपको पाखंडी कह रहे हैं।
वो आप बताओ ना, जैसे मान लो मैंने अभी लिखी, भैया ने सब ने बताई कि गलत है तो वो गलत है, मैंने उनकी बात मान ली।
<laughs> फिर ऐसे पर्ची, ऐसी पर्ची और ये ब...
नहीं, ये अब क्या कर क्या रहे हैं?
नहीं,
अब आप
नहीं, दिक्कत क्या है ना, आप
मैं पूजा
सदैव के लिए पर्ची बनाना
अगर गलत होते ना,
पाठ करता
बंद कर दीजिए।
नहीं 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 आप
हूँ बाबा गुरु गोरखनाथ।
आप
एक सेकंड बस, thank
नहीं
पाखंड कर रहे हैं, पाखंड कर रहे हैं,
you so much. नहीं Yati ji, Yati ji thank you so much.
नहीं कोई पाखंड नहीं कर रहा हूँ मैं।
ये अगर गलत होते ना तो मुझे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन चूंकि इन्होंने उस पर एक दैव्य शक्ति का नाम जोड़ा है, बाबा का नाम जोड़ा, उनके नाम के साथ
राइट, वो गलत है,
वो गलत।
जोड़कर ये उनको भी गलत बता रहे हैं।
गलत है, वो पाखंड है।
परेशानी दरअसल मुझे उससे। बहरहाल ये बाबा, इनसे आपने मुलाकात की, इनको जान लिया, इनकी शक्तियों के बारे में समझा, इनकी साधना के बारे में जाना। अब आपके ऊपर है क्या सही है क्या नहीं है, वो आप तय कीजिए। अगर ये पाखंड है तो अब आपको खुद तय करना है कि इस पर विराम कैसे लगे। उस मुहिम में हमारे साथ जुड़ना है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए। आपका ही बाबा शुक्रिया, और आप लोगों का ही बहुत बहुत शुक्रिया ऑडियंस जुड़ने के लिए, क्योंकि अब सब कुछ आपके हाथों में है और हमारी इस मुहिम का लक्ष्य भी दरअसल हमने तय कर रखा है। अगर कोई सच्चा है, संत है, हम उसे भी बैठाकर हाथ जोड़कर प्रणाम करेंगे और कहेंगे कि आपकी शक्तियों को नमन। लेकिन संत की वेश में अगर कोई पाखंड कर रहा है, अंधविश्वास कर रहा है, तो उसे हम नहीं बख्शेंगे, उससे हम प्रश्न पूछेंगे और ये मुहिम जारी रहेगी। नमस्कार।